स्री भागवत भगवान की है आरती आपियों को आप से है तारती स्री भागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती इसरी खागवत भगवान की है आनिती आप्टियों से आप्टियों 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 इसरी आप्टियों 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 आप्टिय हरे ध्यान यही हरे नाम यही हरे ज्याम यही चक के मंगल की है आरते पापियों को पाप से है तारते हिसे भागवत बगवान की है आरते पापियों को पाप से है तारती ये सांती गीत पावन पुनी पापों को मिटाने वाला हरी तर्श कराने वाला ये सांती गीत पावन पुनी पापों को मिटाने वाला हरी दरस कराने वाला ये सुख करनी ये दुख हरनी स्रीमत सूदन की है आरते पाकियों को पाक से है तारते इसी भागवत हगवानी की है आरती पाकियों को पाक से है तारती ये मधुर बोल जग फंद खोल सत मार्ग पताने वाला बिगडी को बनाने वाला ये मधुर बोल मग पंत खोल शग मार्ग बताने वाला बिगडी को बनाने वाला स्री राम यही धन शाम यही स्री राम यही धन शाम यही प्रभु के महिमा की है आरती पापियों को पाप से है तारती भागवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती करपूर गोरं करुणाब तारं तंसार सारं भुजगेर हार सदावसंतं हिर्दयार बिंदे भवं भवाने सैतं नमा गौमेव माता छपता गौमेवा गौमेव पल्धू चत्काम देमा गौमेव वेत्यात बिडं गौमेव पल्धू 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 खोश्पानी सुनतयार्प है पुण्ना ग्रजात करवील रशाल पूश्पई विलवप्रवाल तुलिसी दलमंजरे विलवप्रव। पुण्ना ग्रजात करवील तुलिसी दलमंजरे विलवप्रव। पुण्ना ग्रजात करवील तुलिसी दलमंजरे विलवप्रवाल तुलिसी दलमंजरे विलवप्रव। तुलिसी दलमंजरे विलवप्रवाल तुलिसी दलमंजरे विलवप्रव। पुण्ना भीलवप्रवंख पुण्ना ग्र do क्रजात कौन्ग्र करवील तुलिसी दलमंजरे विलवप्रवाल तुलिसी दलमंजरे विलवप्रवंख विदेश कथा से जुड़ चुका है उन सभी सरधालू जनों का मनुसरी मानो सिवा संस्थान के माध्दम से बहुत-बहुत स्वागत वंदन अवननन और विंदावन की पावंधरा से सभी को राधे रादे जैसी अराम जैसरी कृष्णर हम और आप मानो मंदर के निरमाडार् सरधाम ब्रिंदावन में स्रीमत भागवत कता का ये भव आयुजन किया जा रहा है तो आप सभी मानो मंदर आश्रम जो निरमाडा धीन है सरधाम ब्रिंदावन में कल जिसका विदवत भूमी पूजन हुआ वहाँ पर उन सभी उपेक्षित जन जिने अपनों ने बेघर कर दिया है उन्ही सब को एक सुन्दर घर जैसा वातावरन दे कर उनके जीवन में पुन है खुश्यों को भर देने का प्रियास किया जा रहा है तो आप सभी भक्त जो भी वहाँ बेटे हैं और जो भी चैनल के मादम से महरासरी को लगातार दिसा के मादम से सुनते आ रहे हैं तो अधिक से अधिक पुराना वर्स बीत रहा वैवहारिक नौवर्स और कल से लगेगा तो अधिक सदिक आपकी मंगल में सेवा मानो मंदर के लिए आनी चाहिए और यहाँ पर अगर आपकी सेवा आती है तो वास्तों में अनन्त गुना फल की प्राप्ती होगी क्योंकि व गुन्नों की गड़ना तो सायद चित्र गुप्त भी न कर पाएं तो जो भी भक्त महरासरी के उस मंगल में प्रकल्प में अपनी सेवा देना चाहते हैं तो एक फुट भूमीदान सहयोगरासी ग्यारा सुरुपए पाच फुट भूमीदान सहयोगरासी पश्पन सुरुप प्रकल्प से जुड़ना चाहते हैं पुसरी मानो सेवा संस्थान एवा मानो मंदर निर्माड के जो विविन प्रकल्प चल रहे हैं उसके आप आजीवन सदस्थ से बनना चाहते हैं तो मात्र 21,000 रुपए की शेवा देकर आप इस ट्रस्ट के आजीवन सदस्थ से बन सकते हैं संस्था के माध्दम से आपको प कल की मंगल में कथा में दो फुट भूमी के लिए 22 रुपए का योगदान अरुना कस्थब जी है नोईडा से किया उनका बहुत बहुत स्वागत वंदन अविनन दन उसी करम में 55 रुपए 5 फुट भूमी के लिए सायोग दिया है गीता खुप चंदानी जी दिली के लिए उनके लिए भी आप ताली बजा दिजे साथी साथ 1100 रुपए की मंगल में सेवा एक फुट के लिए सोभना विजय जी है मुंबई से आपने भी अपनी सेवा दी है और उसी करम में 22 रुपए याने दो फुट भूमी का योगदान सुरगी स्री सत्त नरायन सिंग शारवल जी आपने भी मानो मंदर के लिए 1100 रुपए याने एक फुट भूमीदान की सायोगरासी दे कर अपना उस संकल्प में भागीदारी निभाई है तो अधिक सदिक जो भी भक्त यहां बेटे हैं कारेले से संपर करके अपना नाम दे सकते हैं जिसा के माद्दम से जो सरवड कर रहे हैं आपके टीवी स्क्री में लगातार महरासी के ट्रस्ट के कारेले के नंबर चल रहे हैं तो आप भी मानो मंदर के लिए एक फुट दो फुट तीन फुट अधिक सदिक आपकी शेवा रासी आनी चाहिए साथी साथ जो पूरा देश विदेश महरासी को स्रवड कर आप भी चाहते हैं कि हमारे घर में परिवार में नगर में महरासी के मादम से भागवत कथा राम कथा भक्तमाल का ऐसा ही आयोजन हो तो कथाओं के लिए भी आप सभी भत संपर के कर सकते हैं अब आईए बलंबना करते हुए क्योंकि हम सभी को पूरा विस्व इंतजार है म जैकारे के साथ हम सभी महरासी के पावन स्री चरणों में प्रातना करें कि आज की दुती दिवस की मंगलमी कथा में हम सभी को सुना कर तरत्त करें आईए जैकारे के साथ सीधे चलते हैं महरासी के चरणों में स्री व्रिंदावन विहारी लाले की जै जै स्री राधे जै ग आम् स्वस्थी श्री गनेशाय नमाः श्री सरस्वते नमाः श्री वेद पुरिशाय नमाः स्थान देवताय नमाः समस्थ आवाहित्ते वताय नमाः समस्थ भूते व्यो नमाः समस्थ जनाय नमाः नमाः लंबो दरं परम सुन्दर मेक दंतं रक्तां वरं प्रैनं पर्मं पवित्रं अध्य तिवा करकरों ज्वलकाय कांतं विगनेश्वरों सकल विगनहरं नमाः ध्यान मूलं गुरु मूरती पुजा मूलं गुरु पदं मंत्र मूलं गुरु वाक्यम मौक्ष मूलं गुरु क्रपह यंप्राप्रजन्तु मन पेत्मापेत् गृत्यम द्वैपायनों विरहकातरा जुहाव पुत्रेतितन्मेतयातरवो भिनेंदुह तमसर्वहर्भूतहर्दयम निमान तोश्व कृष्णायवासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशिनाशाय गुविंदायनमो नमह करपूर गौरं करुणा अवितारं संसार सारं मुझगेंद्रहारं सदार वसंतं दयार विन्दें बवं भवायनि सहितं नमाय कस्तूरितिलकं लला आत्रपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासा क्रेवर मोक्तिकं करतले मनों जिवं मारततु अल्य वेगं जीतेंद्रियं बुद्धिमतां वरिष्टं वातात्मजंवानर जूत्मख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपति श्रीरामदूतं शरणं प्रपति राधा मेरी स्वामिरी मेराधा कोदा जनम जनम मोहदी जिहो श्री व्रिंदावन वाः सभी प्रेम से कहें श्री सितराम चंद्र भगवाले की श्री मांके बिहारी लाले की अमा गौरी पती की गंगा मया की यमना मया की सरस्वती माता की धरती माता की माता पिता की गुरुदेव भगवाने की गव माता की सभी देप्ता शवीरिष्मनी सभी राम्मन देवताओं की सरातन धर्मकी राधे राहुदे राधे राहुदे राधे राहुदे श्री रादे आज की हमारी उपस्तिती भगवान के श्री चरणों में परम कल्यानकारी परमात्मा वांगमय रूप में हमारे बीच श्रीमत भागवतम की द्रश्टी में विराजमान है हम सभी को ये सौन्दर ये पूर्ण जीवन उनकी कृपा से मिला है और इसकी और बड़ी जो खुबसूरती है सुन्दरता ये है कि हम उनी की कृपा से उनी को ये जीवन समर्पित कर रहे हैं मानव मंदिर श्रीदाम वंदावन असहाय व्रद्दजन नराश्चृत बेसहारा अपनों के द्वारत रसकृत उन व्रद्दजन के लिए समर्पित है जिने अब सहारा नहीं है कोई उनका सहारा बनने के लिए उन व्रद्दजन माताओं पिताओं के लिए मानव मंदिर संकल्पित है उसी के भूमी पूजन की प्लक्ष में ये गंगा भगवत रूपी गंगा जो बहना आरंब की है ये हम सपर महती करपा है भगवान की के इस आनंदमई बेला में हम साक्षी बन पा रहे हैं इस आनंदमई बेला में हमारे जीवन में कल्यान हो रहा है और हम परमानंद से उस आनंद को समझ पा रहे हैं आईए आज की इस पवित्र दृति दिवस की कथा में प्रवेश करें एक बार नाम संकिर्टन और तत्पश्चात कथा प्रवा में आगे बढ़ें जय जय राधार मन हरी बोलरे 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 जय राधार मन हरी बोलरे हरी बोलरे हरी बोलरे हरी बोलरे जय जय राधार मन हरी बोलरे जय जय राधार मन हरी बोलरे जय जय राधार मन हरी बोलरे जय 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 राधार मन हरी बोलरे जय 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 राधार मन हरी बोलरे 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 यळीबॉले, हरी बॉने। बोले हरी बोले शाम बोले राम बोले शाम बोले शाहम बोले जैजरादा रमन हरी बोले रे जैजरादा रमन हरी जैजरादा रमन हरी बोले रे जैजरादा रमन हरी बोले रे राधा बूले राधा बूले राधाइं रादां बोले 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 चैने चाहर कर दो भाइदे आरी फोजे दे चैने चाहर कर दो भाइदे आरी फोजे दे शाम बोले राम बोले शाम बोले राम बोले शाम बोले राम बोले शाम बोले राम बोले राम बोले शाम बोले राम बोले राम बोले शाम बोले राम बोले राम बोले हरी बोले रे हरी बोले हरी हरी बोले हरी बोले हरी बोले, हरी बोले, हरी मोले हरी हरी बोले, हरी हरी बोले, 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 ह बोलिर रभ बोलिर रभ बोलिर रभ बोलिर रधा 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 बोलिर राम भोल रे राम भोल रे शाभ भोल रे राम भोल रे जै जै रादारमन हरी बोल रे जै जै राधार मन हरी बोल रे जै जै राधार मन हरी बोल रे जै राधार मन हरी बोल रे जै राधार मन हरी बोल रे जै रहे तू इस परम पावनी कथा के पावन गायन में बैठकर अपने जीवन का कल्यान कर रहे है हम सिर्फ कथा नहीं सुन रहे हैं हम एक महान मानव मंदर प्रकल्प की कथा के साक्षी बन रहे हैं ये साक्षी होना इस कथा का अंग होना और मानव मंदर का अंग होना अपने आप में एक विलक्षन छण है जो कभी कभी किसी के जीवन में आता है जब हम कई-कई जन्मों के सुन्दर कृत्यों को एकाकार कर लेते हैं और जब वो सुन्दर फूलों से बना हुआ गुलदस्ता बन जाता है तो वो परमात्मा को पसंद आता है और वो अपने निज़् सेवा में सेवा देते हैं हमराप इस पतितपावनी कथा कि उसी गुलदस्ते के एक पुश्प है जो अपने जीवन के परमकल्यान और आगामी जीवन की यात्रा के लिए या फिर इस जीवन की यात्रा की मुक्ती के लिए सुक का सादन खोजते हुए इस यात्रा में शामिल है हमें चाहिए कि हम अपने परमकल्यान की तैयारी करें और अपने परमकल्यान को प्लब्द हो जाएं एक दिन तो ऐसा आए जिस दिन गोविंद के सामने हम खड़े ओकर कह पाएं कि तुम ही हमारे पालन हारे हो और तुमारे ही साथ हमें गमन करना है तुमने हमें इस धरा पर भेजा और हम नजने क्या क्या करने लगे लेकिन हे नाथ उन सब के बावजूद आपको हम भूले नहीं आपके बने रहें ऐसी क्रपा हम सब पर जरूर बनाए रखना और हमारे जीवन का कल्याण हो ऐसी क्रपा देना आज बड़ा हर्श का विशे है यह तो कथा हम सुनते और कहते काफी है लेकिन इस कथा की विशिष्टा यह है कि यह कथा एक स्वप्न के साकार होने की कथा है जिस मानव मंदिर के स्वप्न को हम सब मिलकर देख रहे थे वो मानव मंदिर अपने भूमी पूजन की और साकार हो गया कई वरदजन असहाय जन तरस्कृत जन बेसहारा जन के लिए एक अनुपम एक सुन्दर घर जैसी इस्थिती अब जल्दी तयार होने वाली है जिसे न वरदाश्रम कहा जाएगा न तेरा घर न मेरा घर उसे कहा जाएगा मानव मंदिर वो मानव मंदिर जिसमें सब रहकर मानवता की और भड़े सब एक हो जाएगे सब एक दूसरे का हाथ पकड़े जोत से जोत जलाएगे और जीवन में प्रकाश बर ले ऐसी सुन्दर विवस्था नाराइण ने इस धरा पर मानव मंदिर की रूप में साकार करने की प्रेड़ना हम सब को दी है हम सब के जीवन का कल्यान करने के लिए भगवान ने हमें ये सौबाग की दिया है कि हम इस मानव मंदिर की किसी ना किसी भाग से जुड़ कर अपने जीवन का कल्यान कर पा रहे है या तो हम यहाँ तन से मन से धन से जैसे सेवा हो सकती है जुड़ रहें आपके पास मान लीजिये धन नहीं है तो तन से जुड़ें तन काम नहीं है तो मन से जुड़ें और बस मानव मंदर की सुन्दर बल्दी भविता की और अग्रसर हो जाए इसके कामना करते रहें ये भी एक बड़ा सैयोग और दान होगा इश्वर ने हमें ये जो जीवन दिया है इस जीवन की उप्योगिता हम सीख रहे हैं क्योंकि हम अपने तमाम जीवन को नजन कहा का कि इनकिन लोगों के द्वारा कहने के अनुसार जीते तो आ गए लेकिन वो जीना सिर्फ और सिर्फ अपने शरीर के लिए जीना था शरीर के लिए सब जीते हैं शरीर सब के लिए जीता नहीं है लेकिन आप पूरे जीवन बर अपने शरीर को पुस्ट करने में लगे रहेंगे लेकिन एक दिन वो जरूर आएगा जब यह आपको धोका देगा, हमको धोका देगा, किसी का सगा नहीं है जिस शरीर को पाल पोस के बड़ा करने में हम दुनिया भर की बाते सहन करते हैं दुनिया भर से मोह करते हैं विद्रोह करते हैं इसके सुख के लिए तमाम यतन करते हैं लेकिन आपको मालूम है कि यह आपका सगा नहीं है ये एक दिन आपको हमको भी छोड़कर आगे बढ़ जाएगा और जब ये आगे बढ़ जाएगा तो ये लौट कर नहीं आएगा ये मिट्टी हो जाएगा और जब इसे मिट्टी हो जाना है तो ये बात तैमान के चलना कि ये हमारा सगा नहीं है तो सगा कौन है इस बात पर विचार करना ही भागवत है अपने सगे को जानना अन्तो गत्वा जिस यात्रा में हमें एक दिन वहाँ डेस्टिनेशन जिस जगह पर पहुँचना है उस जगह को जान लेना ही भागवत है और आप ये जानने का प्रयास कर ले तो आनंद आ जाएगा यही भागवत हो जाने की प्रक्रिया है और यही भागवत हो जाने का एक मात्रविकल्प है कि हम भागवत को जीवन में उतार ले एक बार उतार बर लीजिए आप वो सब कर लेंगे जो आप चाहते हैं और जीवन बहुत सुन्दर हो जाने वाला है कल कथा का शुबारंब हुआ हमने कथा के विशय में जाना महत्म को जाना और ये जाना हमने किस तरीके से ये कथा हम सब के क्लिये कल्यार कारी है जीवन में जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी ये कथा कल्यार कारी है अगर हम जीवित हैं तब भी ये हमारा कल्यार करती है और अगर हम भूत प्रेत आदी किसी योनी में हैं तो भी ये कथा हमारा कल्यार करती है आप बताईए इस दुनिया में कौन है ऐसा जो आपका इतना साथ दे सके और ये साथ सिर्फ नाराइन देना चाह रहा है नाराइन हमारे साथ हैं वो हर पल हाथ फैलाए बैठे हैं लेकिन ना जाने हम कहां अपने हाथों को छुपाए बैठे हैं बन्दा हुआ आ रहा है पुरों आवाज है नहीं खुल रही है और जब तक हम इस बात को नहीं जानेंगे तब तक जीवन का कोई कोई मतलब नहीं बनता आप और हम सुबह उठते हैं अपनी दिन चरिया में लगते हैं कपड़े लत्ते सब पेना और सब करा खाना पीना सब करा रात को फिर सो गए फिर उठे फिर सो गए फिर उठे फिर उठे फिर उठे ये सोना और उठना एक शरीर की प्रक्रिया है लेकिन कई बार गड़बड़ ये हो जाती है कि शरीर की प्रक्रिया के साथ हम आत्मा को भी लगा देते हैं आत्मा भी वही रियक्ट करती है जो रियक्ट हमारा बॉडी कर रहा है बॉडी इस डिफरेंट बॉडी एक अलग चीज़ है आत्मा एक अलग चीज़ है हम क्या कर रहे हैं अपनी आत्मा को भी शरीर मान लेते हैं और उस उस वज़े से समस्या क्या हो रही है समस्या ये हो रही है कि हमारे साथ गलत गटना घट जा रही है और ये गड़बड है ये बहुत बड़ी गड़बड है तो हमें चाहिए कि हंस जिस तरीके से ग्यानी होकर दूद और पानी को अलग कर देता है ठीक उसी तरीके किसे हम भी अपने शरीर और आत्मा को अलग करकर दोनों के नियमों को समझ कर अपने जीवन को जीए कल हमने महत्म में जाना कि किस तरीके से भक्ती महरानी और ग्यान और वेराकी के जीवन का कल्यान हुआ हमने जाना किस तरीके से प्रेतियोमिन योनी में चले जाने के बावजूद दुन्दकारी का कल्यान हुआ दुन्दकारी के जीवन में सुन्दरता आई उसको वेकुल्ट मिला मतलब ताक पर ये बड़ा सीधा सीधा है कि ये कथा हर तरीके से कल्यान कारी है हर तरीके से उत्ब है लेकिन आप इसकी उत्बता को जीए यह जितनी बार सुनी जाये सुनिए किसी एक दिन को यह गड़ी ऐसी जरूर आएगी एक शब्द निकलेगा और उपके जीवन को बदल देगा एक शब्द एक शब्द में पूरा जीवन बदल सकता है लेकिन वो शब्द कौन सा होगा ये आपको नहीं मालूम इसलिए आपको निरंतर कथा में रहना है सौबाग्य हमारा अच्छा है वो सकता है पहली बार में काम हो जाए गौकर्ण जी पूछते हैं कि साब इनको ही ले जा रहे हो किले किले हम लोगों ने भी कथा सुनी है बोला साब सुनने सुनने का महत्वे सुनने का अंतर है बोला ठीक है अब हम क्या करें बोला फिर कथा करो बोला फिर भी नहीं हो तो बोला फिर करना करते रहना एक दिन तो तुम्हारा नंबर आएगा ही आएगा तो जो नंबर आने वाला है उसकी तैयारी हमने करनी है और अगर उसकी तैयारी हमने नहीं किये तो आपका नंबर आने के बावजूद भी आप वो नहीं ले पाओगे जिसके लिए आप जीवित हो आप अगर इस बात पर विचार कर रहे हो कि आप अब बस बूड़े हो गए अब आपको मरना है तो ये बहुत छोटा विचार है ये उन लोगों का विचार है जिनके पास ग्यान नहीं है मरता शरीर है मरती आत्मा नहीं है आप अगर मरने के विचार में है जीवन को काटने के विचार में है तो आप शरीर को काटने के चक्कर में है लेकिन आत्मा तो अजन मरे उसकी तो आयू कुछ होती नहीं वो तो अनंत काल तक जीती आई है और जीती रहेगी जीती चली जाएगी अब निर्णा हमको ये करना है कि हम कौन है अपने आप से प्रष्ट हमने कल भी किया था आज भी करेंगे अन्त तक करते रहेंगे कि मैं कौन हूँ और मैं जो भी हूँ वो क्यों हूँ और मैं जो भी हूँ वो क्यों हूँ तो फिर बाद में ये जान लेना आविश्यक है कि किस लिए हूँ? मेरा जन्म किस लिए हुआ है? क्यों हुआ है? और जिस दिन ये जान लिया कि इस लिए हुआ है तो फिर कैसे हुआ और कैसे करने वाली प्रक्रियामा आगे बढ़ेंगे? यहां तक आ गए हैं तो यह बात तैमान के चलिएगा कि कुछ तो अच्छी घटना घटने वाली है कुछ तो जीवन का कल्यान होने वाला है कुछ तो बहुत सुन्दर होने वाला है और फिर देखिए कि वो जो सुन्दर होने वाला है वो हमको शाम सुंदर से कैसे मिला देगा वो हमारे जीवन का कल्यान कैसे कर देगा ये समझना अतियावश्चक है और हमारे लिए कल्यान कारी भी है कल जिस तरीके से हमने महत्म को जाना शुरी सूत जी से शौनिकादिकों ने पूछा शौनिकादिकों को प्रश्ण और उत्तर का जवाब रश्ण उत्तरी का जवाब ही भागवत्म है सूत जी से पूछा गया कि हमें एक ऐसी कथा सुनाई है जिससे हमारा जीवन सफल हो जाए और हमारे को अमरत्व प्राप्त हो जाए हम आनंद से भर जाए और तब उन्होंने उस कथा का रसपान कराने का निश्चे लिया जिसको भागवत्म कहते है भक्ती महरानी के बारे में बताया है ग्यान वेराके के बारे में बताया है और उसके बाद दुन्दकारी के पापों से मुक्त करने की प्रक्रिया को बताया है ये दोनों ही अवस्थाएं सब के लिए कल्यान का रही है जब कल महत्म में प्रवेश किया तब भगवान श्री वेद व्यास ने लिखा सच्चदानंद रूपाय विश्मुत पत्यादि हेत वे तापत्र विनाशाय श्री कृष्णाय वयम्नमह लेकिन जब वो महत्म के बाद सकंद में प्रवेश करते हैं तो महत्म में वो जिस तरीके से कह रहे हैं कि मैं भगवान श्री कृष्ण को पड़ाम करता हूँ लेकिन जब वो महत्म में जा रहे हैं वो उसके प्रथम श्लोक के विश्राम में जाते हैं तो वहाँ जो प्राकट है श्लोक का उसमें कुछ विशेश है और वो विशेश क्या है धामना सुइन सदा निरस्त कहकुम सत्यम परम धीमही पहले भगवाई श्री कृष्ण को प्रडाम किया है और अब वो प्रडाम कर रहे हैं सत्य को दोनों में बड़ा अंतर है जब उन्होंने महत्व को लिखा है तो महत्व को लिखने में वो प्रडाम कर रहे हैं भगवाई श्री कृष्ण को और जब वो सकंद में प्रवेश कर रहे हैं तो प्रडाम किसको कर रहे हैं सत्य को क्योंकि सत्य ही इश्वर है इश्वर का जो मुख्य नाम है इश्वर का जो मुक्य धाम है वो सत्य है सत्यम परम धीम ही और हम क्या करने बैठे हैं हम उस सत्य को जानने बैठे हैं हमारा जो जीवन है वो किस बात को जानने के लिए मिला है और हम जानने क्या लगे हैं हम जानने बैठ जाते हैं घर भार गरस्ती मेरा तेरा तुने मुझे को ये नहीं किया मैंने तुझे को ये नहीं किया तुने मुझे ये नहीं दिया मैंने तुझे ये नहीं दिया मुझे ये बनाना है मुझे ये बिगाड़ना है असल में ये सब जूट है, सब यहीं जूट जाएगा तुम जितनी मी चीज़े बनाने वाले हो, तुम्हारे साथ एक नहीं जाने वाली और या तक कि तुम्हारा ये लाड से पाला हुआ शरीर भी तुम्हारा साथ नहीं देने वाला तुम कितनी जतन कर लो, एक दिन तुम्हें कंदों पर जाना है और कंदे वाले भी ले जाएंगी तो उसके वाद मिट्टी हो जाना है और मिट्टी मिट्टी में मिल जानी है, उसका भी कुछ नहीं होना तो फिर कर किसके लिए रहे हैं एक शम्षान में दो चिताएं जल रही हैं, एक राजा की एक रंक की आखरी में देखा तो दोनों मिट्टी के धीर लगे पड़े हैं ना जाना किस बात पे वो राजा था, ना जाना किस बात पे वो रंक था कलपना कीजिए, इतनी सुन्दर देह हमें मिलिए, इसके उपियोग हमने कैसे करें, इसके प्रयोग हमने कैसे करें क्योंकि पूरा जीवन उपियोग और प्रयोग पर आधारित है तुम क्या पकड़ कर चलने वाले हो, तुम क्या छोड़ कर जाने वाले हो बहुत साफधान रहना अपनी जिंदगी में जो तुमने पकड़ा है और जो तुमने छोड़कर जाना है वो दोनों एक ही होना चाहिए जो तुमने पकड़ा है और जो तुमने छोड़कर जाना है इसकी सबसे बड़ी विशेशता अगर पहली बूजू तो बताओ कि जो तुमने पकड़ा है वो भी तुम ले जाओ और जो तुमे छोड़के जाना है वो भी तुम ले जाओ वो क्या चीज हो सकती है जिस दिन ये जीवन छूटेगा जिसको तुम पकड़े हो वो छोड़कर जाना है वो भी छोड़ जाओगे और जो छोड़कर जा रहे हो वो लेकर जाना है वो सिर्फ और सिर्फ परमातमा का नाम है दुनिया में कोई चीज नहीं है दूसरी क्योंकि तुम जिसको पकड़ोगे और उसको छोड़कर जाना है और जिसको छोड़के जारे हो उसको लेकर जाना है तो ये एक ही चीज हुई लेकिन ये एक ही चीज सिर्फ और सिर्फ परमातमा का नाम है जो तुम्हारे जीते जी और जीने के बाद दोनों तरफ तुम्हारे कल्यान के लिए साथ खड़ी होगी बाकी तो सब यहीं के यही है आपके बच्चे, आपके माता पिता, आपकी पत्नी, आपका पती, आपका व्यापार, आपकी नौकरी, आपकी चाकरी, आपके मित्र, आपकी बनाई हुई संपत्ती कुछ भी साथ में नहीं जाएगी साथ जाएगा तो परमात्मा का नाम और हम क्या करते हैं हम पूरे जीवन जिन चीजों को साथ लेकर चलने की दौड में हैं दरशल वो सारी की सारी ऐसी चीज़ें जो हमें दुख देती हैं हमें बीमार कर रही हैं हमें परेशान कर रही हैं लेकिन हम इस बात के अज्ञानता में डूबे रहते हैं कि दुनिया में सर्वो परी इश्वर है, इश्वर के सिवा कुछ नहीं है और इश्वर का सबसे नहीं है, सत्य ही इश्वर है, सत्यम, शिवम, सुन्दरम तो हम किसे जानने बैठे हैं? हम सत्य को जानने बैठे हैं भागवत सत्य को जानने का विशय है, भागवत सत्य को जानने का गरंत है Who am I? मैं कौन हूँ? मैं किसलिए आया हूँ? मुझे क्या करना है? ये जानने का विशय भागवत है और ये जान लिया तो जीवन में आनन्द है तो सत्यम प्रमधी मही की जो बात आई यहां आई है वो सत्य कौन है क्या वो सत्य सूर्य है क्या वो सत्य चंद्र है क्या कि कईवार अज़ हम गायत्री पढ़ते हैं तो गायत्री में तो हम जब दीमही आता है तो हम उस समय क्या करते हैं क्या करते हैं हम उनको बड़े आनंद के साथ बड़े आनंद के साथ पड़ाम निवेदित करते हैं सब करते हैं लेकिन क्या सूर्य सत्य है जिसकी आयू है वो सत्य नहीं है सूर्य भी एक दिन मिट जाएगा और अगर सूरी एक दिने मिट जाएगा तो फिर हम गायत्री सुनाते किसको है क्योंकि हमें तो यही मालूम है कि गायत्री हम सूरी देवता को सुनाते है तो क्या सूरी सत्य नहीं है? बिलकुल नहीं है सूरी तब तक सत्य है जब तक उसकी आयू है उसके बाद वो मिट जाने वाला है तो फिर हम गायत्री किसको सुना रहे हैं हम गायत्री उसको सुना रहे हैं जो परम सत्य है जो ऐसे कई सूरी रोज बनाता है जो ऐसे कई पिंडों में रोज प्रकाश डाल के उसको सूरी बना देता है और कई सुरियों का प्रकाश रोज खीच लेता है उसकी आकाश गंगा में ऐसी लाखों गेंदे डोल रही है जिनमें प्रकाश भरना और प्रकाश निकालना उसका काम है तो वो जो जिसका काम है उस सत्य को हम सब पढ़ाम करते है वो जो जिससे ये जगत में उजिया रहा है उसको हम पड़ाम करते हैं वो जो जगत का पालनहार बनाने वाला है उसको हम पड़ाम करते हैं और ये हमारे जीवन की बड़ी उपलबती है श्रीमत भागवतम में पर्थम इसकंद में जब हम प्रवेश कर रहे हैं तो इसमें सबसे बड़ी जो सुन्दरता है वो ये है कि यहाँ पर सूत जी से श्री शोनिकादिकों ने कुछ प्रश्न किये है और वो प्रश्न बड़े सुन्दर है और उन प्रश्नों का प्रयोजन भी बड़ा सुन्दर है जैसे इस कथा का प्रयोजन है मानो मंदर का निर्माण जैसे इस कथा का प्रयोजन है दीन हिन निराश्चित व्रद्दजनों के लिए एक ऐसा आवास तैयार करना जिसमें रहकर वो अपने जीवन के सर्वुच सुक को भोग सके जिसमें रहकर वो अपने जीवन के परमानन्द को भोग सके ऐसा सुन्दर जीवन हमारा होना चाहिए सुन्दर जीवन और उसी जीवन को जीने की प्रयास में हम और आप सब है हम खुद दो जीए हमारे द्वारा किसी के जीवन को सुन्दरता मिल जाए वो जीवन है आपको भोजन मिल गया ये आपका आपकी मेहनत है पर असल में आपकी मेहनत से आपके अलावा और एक किसी विक्ति को आप भोजन करवा दे वो आपका कर्म है अपने लिए तो जानवर भी भोजन इखटा कर लेता है अपने परिवार को चला लेता है पर जो परहित सोच कर जीवन जीता है असल में वही भागवत है असल में वही परमात्मा का प्यारा है आज देखिए हम व्रिंदावन में बैठे हैं और यहां इस समय दुनिया दुनिया से लोग आए हैं अंग्रे जी नववर्ष को मनाने के लिए पर यह अच्छी बात है कि ठाकुर जी के सानचत में कोई मौका मिला उन तक जाने का अंग्रे जी नववर्ष में जाने के लिए और आखरे दिन इस वर्ष का आज वो भी जाने वाला है लेकिन सबसे बड़ी सुन्दरता देखिए आप कि दुनिया दुनिया से लोगों को ठाकुर खीच के ले आते हैं यहां तक अपने अपने कामों में लगे हुए हर वेक्टी को खीच रहा पर खीच ही किसको रहा है जो खीचने के लिए तैयार बैठे रहते हैं हर कोई नहीं किच था कई लोगों के नाम लिखवा दिये जाते हैं पर वो करते हैं आज नहीं ठंड जाता है अगली बार देखेंगे तो परमात्मा जानता है तुमने नाम लिख लिया मगर उसकी डाइरी में जिसका नाम लिखा है आएगा वही साब हर कोई नहीं आजकता उसकी डाइरी बड़ी महत्वपून है तो आज तो बड़ा सुन्दर देखिए हमारे यहां भी कई सारे लोग आए हैं काफी दूर-दूर से यहां भी कई लोग ठहरे हैं और बड़ी सुन्दर बात है कि देखिए प्रेड़ना देखिए कि कई और लोग भी जो आए हुए हैं कल से यहां पर अन्य प्रकल्प के लिए दो या तीन दिन की यात्रा जो उनकी है उन्होंने मानव मंदर के बारे में जाना और यह सुन्दर विचार उनको मानव मंदर का अच्छा लगा तो इसमें से लोधियाना से भी कुछ लोग आए हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने मानव मंदर में अपने अपने संकल्प को दोराया है मानव मंदर के लिए उन्होंने अपने आपको अपने धन को भी सुन्दर बनाने के लिए इस वर्ष के आखरी दिन में अपने इस कारे को अतिसुन्दर करने का प्रयास किया है हमारे बीच लोधियाना से आजीवन सदस्द से बनी है कामनी खोसला जी ये आजीवन सदस्द से बनने जा रही है 21,000 रुपे की दानराशी से और माता जी और स्वर्गेश्री सुबाश्चंदर सेंगल जी है दिल्ली से जो 11,000 रुपे की राशी के साथ में इस सुन्दर सेवा को ले रहे हैं हम सभी सुन्दर तालियों के साथ इनका स्वागत करें और ऐसे भामाशाओं के द्वारा इस मंदर के निर्माण में जो सयोग मिल रहा है इश्वर इनके जीवन में अनंत अनंत आनंद दें ऐसी हम सब शुब कामना हैं इनके आगामे जीवन के लिए करते हैं गोविंद इनका खूब कल्यान करें वो आएं और बड़े आनंद के सथाकुर जी का प्रशाद ग्रहन करें बस जीवन बिचारों का खेल है आपको परमात्मा कब कहां खीच के अपके विचारों के साथ ले जाए ये आप भी नहीं जानते लेकिन उसके लेखे जोखे में सब की चिठी लिखी पड़ी है वो कब कहां किस को किस कारे के लिए बेज दे ये सिर्फ वही जानता है उसके अलावा कोई नहीं जाना लेकिन सूत जी से शौनिकादिकों ने जो शौनिकादिक आदी रिशी है उन्होंने सूत जी से जो प्रश्न किया है वो प्रश्न बड़े सुन्दर है और उन्हों छह प्रश्नों के आश्रे में हमने अपने जीवन को जीना है ये छह प्रश्न कौन से है इन में से पहला प्रश्न है शास्त्रों का सार क्या है शास्त्र हम और आप इस कल्यूग में हैं और इस कल्यूग में हमारे साथ एक सबसे बड़ी विडंबना है कि हमारे पास समय नहीं है हम अपने पूरे जीवन को अगर तरीके से देखें तो हमारे पास समय नहीं है लेकिन एक बड़ी बात बहुत सुन्दर है कि भगवान ने हमको छोटे से समय में बड़ा कार्य दे दिया क्या दे दिया हमें शास्त्रों का सार जानने का मौका दे दिया शास्त्रों का सार हम सार सार की बात करने बैठे हैं क्योंकि हमें अपने लिए भी समय नहीं बचाए दूसरा प्रश्ण श्रेय कल्यान कैसे कहते है सौनिकादिक रिशियों ने दूसरा प्रश्ण कर दिया तीसरा प्रश्ण कर दिया कल्यान के प्राप्ति का कारण क्या है हेतू क्या है कल्यान कैसे होगा चौथा प्रिश्ण भगवान के अवतारों का प्रयोजन क्या है भगवान अवतार क्यों लेते हैं क्यों लेते हैं भगवान अवतार ये जानना बहुत आविश्यक है और पाच्वा बड़ा सुंदर प्रिश्ण भगवान के कौन कौन से अवतार हैं क्योंकि इस कल्योग में तो आजकल कई सारे भगवान आ गए तो ये जानना जरूरी है कि असली वाले कौन से है और दुकानदारी वाले कौन से है ये भी समझना जरूरी है और छटवा बड़ा सुंदर प्रश्ण पूछा है कि भगवान जो सुधाम चले जाते हैं तो सत्य कहां रहता है धर्म कहां रहता है धर्म की रक्षा कैसे होती है भगवान कब और कहां किस तरीके से मिलते है इन छे प्रश्णों से ये कथा आगे बढ़ेगी प्रतेक प्रश्ण का उत्तर लगबग लगबग दो इसकंदों में देने का प्रयाज श्रीमत भागवतम में किया गया है और छे प्रश्णों के उत्तर को बारह इसकंद में बताया गया है इन बारहा हिसकंद से भगवान के सुन्दर चरित्र को जानने का मौका में लेगा 18,000 इश्लोक और 335 अध्याई के माध्यम से हम ये जानने का प्यास करेंगे सूत जी से श्री शौनिकादिकों ने जब ये पूछा तो सूत जी बड़े आनंद से बढ़ गए सूत जी बड़े प्रेम से कहते हैं कि आपके च्छे के च्छे उत्तर बड़े सुन्दर हैं मैं इनका जबाब बड़े विस्तार पूर्वक दूँगा जिससे आने वाले समय में कल्यूग में छोटी से छोटी समझ वाला व्यक्ति भी अगर इनको समझना चाहे तो वो समझ सकता है उसके जीवन का कल्यार हो जाएगा तो प्रश्ण और नहीं प्रश्णों में एक जो प्रश्ण है कि भगवान के कौन-कौन से अवतार है और भगवान के अवतारों का प्रयोजन क्या है तो सबसे पहले सूत जी ने उत्तर दिया है कि मैं पहले तुम्हें ये बता दूँ कि भगवान के कौन कौन से अवतार है तो उन्होंने बताया कि भगवान के जिन 24 अवतारों का वरणन आता है उन 24 अवसा अवतारों में भगवान का जो पहला अवतार है वो सनत कुमार का अवतार है जो ब्रहमन के रूप में अवतार इन्होंने लिया है ब्रहम चरिका पालन करते हैं और पांच वर्ष इनके उम्र रहती हैं उसे ज़्यादा उम्र नहीं बड़ती है चार भाई है दूसरा अवतार वरहओ अवतार भगवान ने ग्रहस्तों के लिया है ग्रहस्त अपने जीवन को सुखमय रूपसे जी सके उनके यहां कोई दिक्कट ना आए भगवान ने वरहओ अवतार लिया है इसके बाद भगवान नारद अवतार लिया है नर नाराइन का अवतार लिया है कपिल भगवान का अवतार लिया है दतात्र जी का अवतार लिया है यग्य भगवान का अवतार लिया है रिशव देव जी का अवतार लिया है प्रतु बहराज का अवतार लिया है मरतस्या अवतार लिया है कुर्म अवतार लिया है धनवंतरी अवतार लिया है मोहिनी अवतार लिया है नरसी अवतार लिया है वामन अवतार लिया है परशुराम अवतार लिया है व्यास अवतार लिया है श्री रामा अवतार लिया है श्री कृष्ण अवतार लिया है बलराम जी का अवतार लिया है हरी अवतार लिया है हंसा अवतार लिया है बुद्धा अवतार लिया है और अब सिर्फ एक अवतार बाकी है भगवान का इस कल्प का और वो है श्री कल की अवतार जिसमें अभी काफी समय बाकी है तो इन 24 भगवान के वरणन को भगवान की दिविता को जानने का विशे भागवत है भगवान को भगवान कौन? भगवान के रूप कौन कौन से भगवान क्या है? और रूप क्यों लेते हैं? इस पर भी चर्चा इस चर्चा को जानने का विश्य भागवतम है और यही जानने हम और आप बैठे हैं भागवत इस अम्रतमई विचार की वो सन्निदी है जहां अपने जीवन को इस सुन्दरता के आकार के साकार को समझ कर अपने जीवन को सुखत और सुन्दर बना लेते हैं अब कल्पना कीजिए हमारे को इतना सामर्थवन बना दिया इस शास्त की रचना करके कि हम भगवान को जानने की और अग्रसर हो गए रिशियों की कितनी कृपा है हम पर कितनी प्रताप है हमारे उपर कि हम ये जानना सीख जाएं कि भगवान के अवतार और भगवान क्या करने वाले हैं भगवान कैसे आते हैं हाला कि अगर दूसरी दृष्टी से देखा जाए तो भगवान तो निराकार है भगवान का तो कोई रूप है ही नहीं वेद में तो भगवान को निराकार ही बुलाना तो जब भगवान का रूप नहीं है तो भगवान रूप क्यों लेते है जब भगवान अजन्मा है तो भगवान जन्म क्यों लेते है जब भगवान कोई कार नहीं करना करने को जरूरत नहीं है तो कारी क्यों करते है भगवान को कोई दुख नहीं है तो भगवान रोते क्यों है भगवान को किसी चीज़ का खुशी का कोई वो नहीं होता तो भगवान खुश क्यों होते है भगवान का जब कोई सगा संबंदी नहीं तो भगवान के रिष्टे क्यों होते हैं भगवान को जब संसार में नहीं कोई काम करना तो वो विवादी क्यों कर लेते हैं इन सब बातों को जानना हमें है और यह जानेंगे हम श्री मदभागवतम के इस पवित्र घाट पर बैठकर जहां इस अमरित्माई कथा के रसपान को करकर हम अपने जीवन के प्रमानंद को उप्लब्द होकर उस परमपिता परमात्मा की सन्न दी में जाकर उसकी गोद में बैठकर उनके हातों से अपने मस्तक पर फिरवा कर अपने जीवन का कल्यान करेंगे और जब वो ऐसा करेंगे तब ही हमारे जीवन की सारथकता है खूब डोल लिये पूरी दुनिया में सब को करके देख लिया कोई सगा नहीं है जब तक आप करते रहोगे वो एक विज्ञापन आता था ना जब तक बल्ला चलता रहेगा तब तक ही पूछ होती है जब करना बंद बल्ला बंद तो पूछ बंद तो जब तक आप आरतियां करते रहोगे दुनिया बर की सब आपको अच्छा बोलेंगे जब अपने आरति करना ये बंद की आप से ज़्यदा बुरा दुनिया में कोई नहीं होगा सब तो एक बात कहूं आरति करके बुरा बनना तो बहतर है बुरे ही बने रहो ज़्यादा अच्छा है कम से कम वो दुख तो नहीं होगा कमने आरति भी करी और दुख भी मिला तो बैतर है कि दुख बने रहो क्योंकि दुख बने रहोगे तो राम का नाम चलता रहेगा राम तो साथ रहेगा दुनिया छूट दिये तो छूट जाए वो साथ रहना चाहिए यह शरीर के संबंद सब जूटे संबंद है इनमें नहीं पड़ना है हमें तो बहुत आगे जाना है क्या रखा है यह आपको कभी सुख देंगे कभी दुख देंगे अंतो गत्वा यह कुछ नहीं देंगे यह सिर्व तुम्हें बहलाएंगे तुमारे समय को बरबाद करेंगे तुम्हारे भजन को बरबाद करेंगे तुम्हारे सत्संग को बरबाद करेंगे और खुद तो बरबाद हों गई एक दिन तुम्हें भी बरबाद करेंगे बचना है और बचकर कहा जाना है उस गोविंद की गली में जहां हमें समय बैठे हैं श्रीधाम प्रिंदावन में क्योंकि उसके है रिष्टेदारी निवानी है तो ऐसे निवाम उसके है किसके जो सबका है सर्मधर्मान प्रजत्यमाम एकम श्रणम प्रजबगवान कह रहे है तु मेरे पास आजा तु गंदा है तु अच्छा है तु विशई है तु विकार वाला है तुने पाप किये नहीं किये तु पापी है जैसा भी है आजा अब आप कल्पना करो इस दुनिया में बुरे हो आप और कोई आपको पुकार रहे कि मेरे पास आजा तो वो सिर्फ भगवान कर सकते हैं आप बुरे बन जाओगे ने तो आपके माता पिता जिनों ने आपको पैदा किया वो भी कहेंगे भाग जायां से तेरी हमें जरूरत नहीं है भाई अच्छा अच्छा है तो तु हमारा है वरना तु जा तेरी जरूरत नहीं है लेकिन एक मात्र वो परम्पिता परमात्र वो बाके बिहारी है जो कह रहे हैं तुम जैसे भी हो बुरे हो बले हो अच्छे हो जो भी हो आजाओ मैं तुमारे समस्त पापों से तुम्हें मुक्त कर दूँगा भगवान कह रहे हैं वीता के अठारवे अध्याई के च्छासटवे श्लोक में तुमारे समस्त पापों से तुम्हें मुक्त कर दूँगा तुम एक बार मेरे तो हो जाओ तुम मेरे निकट आओ तुम मेरे हो कोई है आपके पास इतना सगा जो आपको इन विकारों के साथ, आपकी बुराईयों के साथ अपना सके अगर है तो अच्छी बात है भई लकिन मुझे नहीं लगता इस पूरी काइनात में, इस पूरी श्रष्टी में कोई ऐसा होगा जो आपकी बुराईयों के साथ आपको अपना सके हो सकता है कुछ गंटों के लिए, कुछ दिनों के लिए कोई अपना भी ले अपने आपको थुड़ा अच्छा बनाने के लिए लेकिन एक दिन वो भी कहेगा, साथ अब नहीं होता अब नहीं होता, अब नहीं कर सकते इसलिए भगवान के हो जाईए नारज जी, व्यास जी के पास पहुंचें, व्यास जी बड़े दुखी स्वर में बैठे है दुखी नारज जी ने जब दुखी व्यास जी को देखा तो नारज जी प्रसंदता से भरे थे व्यास जी को देखके बड़े दुखी हो गए क्या हुआ आपको? लग कुछ नहीं है नहीं नहीं कुछ तो हुआ आप एक पर बताईए आपको हुआ क्या है? तो श्रीव व्यास जी कहते हैं कि मैंने वेद को चार भागों में विवक्त कर दिया वेद द्वापर तक एक होता है फिर यह जो रुवेद से बागी आगी आगी सारे जब श्रीव व्यास जी द्वापर में यह अपने कारे करते हैं तो वो उसको विस्तार कर देते हैं जैसे भागवता हम सुन रहे हैं मूल भागवत चार इशलोक की है तो मूल चार इशलोकों को 18,000 इशलोक में परिवर्टित कर देना ये इसलिए करते हैं क्योंकि हमें और आपको समझ आ पाए हम और आप समझ पाए क्यों हमें तो इतना ग्यान नहीं है इतना गूड ग्यान हम और आप में नहीं है तो भगवान कितनी बड़ी करपा कर रहे हैं हमारे उपर कि हमें वो बड़े आनंद से भर देते हैं उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो व्यास जी कहते हैं मैंने सब कर दिया मैंने वेद बड़े कर दिये पुरान उपनिश्द सब लिख दिया लेकिन नजनक क्यों मुझे ऐसा लगता है कि अभी कुछ बाकी है कुछ ऐसा है जो नहीं हुआ अब तक मेरे मन में बड़ी कुंठा है मेरे मन में बड़ी अगनी सी जल रही है कि मैं कुछ तो ऐसा रह गया है जो मुझे करना है श्री नारज जी मुस्कुराए नारज जी ने कहा आपने सब किया लेकिन आपने अभी एक कार्य करना बाकी है बोला क्या बोला इस कलियोग के लिए जो गरन्थ आपको लिखना है अभी वो नहीं लिखा गया क्योंकि कलियोग वालों को कोई ऐसा मीठा फल चाहिए जिसको चक कर वो अपने आनंद में डूब जाए क्योंकि उनको तो चवाने का भी वक्त नहीं होगा ऐसा कुछ हो जाए जो रस से बरा हो उस रस से इनकी तरप्ती हो जाए और वो उस रस में डूब कर आनंद मगन होते रहे तो बुला ऐसा क्या है बुला ऐसा कोई ऐसी कथा ऐसा पुरान की रचना कीजिए जिसमें भक्त और भगवान दोनों की कथों का वरड़न हो कल्योग में लोग अपने बारे में जानने का प्रयास करेंगे कल्योग में लोग हर चीज को इस बात से जोड़ेंगे इसमें मेरा क्या फाइदा है जब तक उनको अपना फाइदा नहीं दिखाई देगा वो भगवान को भी नहीं पूचेंगे अच्छा अगर देखा जाए दूसरी द्रश्टी से तो इसमें बुराई भी क्या है क्योंकि हम और आप भगवान को भी वास्तम में कब पूचते हैं जब भगवान से हमको कोई काम होता है अब काम की बात करो तो काम क्या होता है भगवान से माल लीजिए भगवान से हमें एक काम है कि भगवान हमें अपना बना ले ठीक है इसमें कोई दूसरे हमारा स्वार्थ नहीं है लेकिन कहीं न कहीं हम भगवान से कुछ तो मांग ही रहे हैं तो भगवान से हम वही मांगेंगे जो आनन्द से बर जाए तब श्रीवेद व्यास जी ने कहा कि साब ऐसी कैसी कता तो नारा जी कहता है मैं बताता हूँ आपको मैं पूर्व जर्म में मनुश्य था मेरी मा दासी थी संतों की सेवा करती थी एक बार बड़े संतों का रेला आया चातुर मास के लिए और हमने उनकी बड़ी सेवा की मा ने मुझे भी सेवा में लगा दिया हम सब सेवा करते रहे एक दिन की बात है चातुरमास खत्म होने लगा तो मुझे लगा इतना इतना दिविता थी उन संतों में मेरा मन कहने लगा कि मैं इनके साथ आगे बढ़ जाओ चला जाओ मैं उनसे कहने लगा मुझे भी अपने साथ ले चलो उन्होंने मना कर दिया का कि नहीं तुम अभी नहीं चल सकते क्योंकि अभी तुम्हारी मा की जिम्मेदारी तुम्हारे उपर है मैं सोचने लगा कि मेरी मा की जिम्मेदारी तुम मुझे बहुत समय तक निबानी है भगवान इस मा को ही उठा ले तो कम से कम मैं तो सत्संग कर सकूँ देखो बात तो बड़ी कड़वी लग रही है कोई अपनी मा के लिए सोचे का ऐसा लेकिन हकीकत बताऊं गोविन की गली में सब जायज है क्योंकि शरीर जब तक रहेगा तब तक कुछ न कुछ व्यादियां रहेंगी और जब परमात्मा से मिलन की आग लग रही हो तो फिर चाहें सामने कोई खड़ा हो उसको पार करो और परमात्मा के हो जाओ क्योंकि जब तक तुम पार नहीं करोगे जब तक तुम कठोर नहीं बनोगे उस निर्मल मन वाले से नहीं मिल सकते तुम्हें एक दिन तो निश्चे करना ही पड़ेगा एक दिन तो तुम्हें कुछ लोगों से रिष्टे तोड़ने ही पड़ेंगे क्योंकि जब तब आप एक जगह से नहीं हटोगे दूसरी जगह जुड़ ही नहीं सकते प्रेम गली अतिसाकरी जा में दो न समाए जगत पती को पाना है तो जगत को तो छोड़ना ही पड़ेगा अगर आप जगत के बने रहोगे तो जगत पती नहीं मिलेगा और जीवन में कई बार हम यही कड़बड करते हैं कि हम एक साथ दो नावों में सवार होते हैं और हम ध्राम से गिर पड़ते हैं और फिर कहते हैं नाव बेकार होती है नाव बेकार नहीं है हमारी पद्धती बेकार थी तो श्री सूत जी से जब प्रश्न किया तो सूत जी ने कहा कि मैं तुम्हें सबसे पहले इस कथा के सुन्दर पात्रों से निर्मित महाभारत प्रसंग को बताना चाहता हूँ जिस महाभारत में बड़े सुन्दर सुन्दर पात्र है दुरूपती जिसने करुझा मैं जीवन से भगवान को पाल कुंती प्रेम और दुलार अनन प्रेम जिन के अंदर है उत्तरा जिसके जीवन में शरनागती है जो भगवान की शरन में पहुँच गई भीश्म जिसे कष्टों में भी दर्द नहीं है जो गोविंद को याद करते हैं विदर जो धर्मराज है परिक्षित जो वैराक खिसे ओत प्रोट है इन छहे लोगों से ये कथा चलती है आगे बुला महावारत के इतने महान युद में महावारत के इतने महान युद में जब सबी लोग युद पूर्ण कर चुके कॉरों की हार हो गई तब उसके बाद । चारो और हजारो लाको करोडो लाशे विद्वा ऑड़तें बिना माबाप के बच्चे कुछ भेने अपने बाईयों की लाशे जूंड रही है कुछ पत्नियां अपने पतियों की कुछ अपने पताओं की लाशें बस ढेयरी ढेयर लगे है युद्ध बड़ा बायानक होता है एक युद्ध एक सदी खत्म कर देता है एक राष्ट्र खत्म कर देता है एक विवस्था खत्म कर देता है जहां तक हो सके इस बिवीशिका से बचा जाए तब जीवन की सुन्दर था है और घटना क्या घटी थी द्रोपती के द्वारा कहा गया एक शब्द अंधों के पुत्र तो अंधे ही होते हैं लेकिन एक बात मैं यहां कहूँ कि मैं द्रोपती को दोश नहीं देता क्योंकि इस युद्ध की सबसे बड़ी जो धूरी है वो दुरियोधन है वो दुरियोधन जिसके पास भगवान स्वैम गए मातर पांच गाओं मांगने और उसने का कि मैं सुई की नौक के बराबर भी नहीं दूँगा उसी दिन यह तय हो गया था कि युद्ध तो होगा दूसरी बात अगर दुरोपती यह न कहती कि अंदों के पुत्र तो अंदई होते तो भी युद्ध होता युद्ध तो होना ही था क्यों क्योंकि दुरियोधन का कारी ही ऐसा था दुरियोधन की मती ही ऐसी थी किसी को तो प्रारब्द बनना था बस अंतर इतना था अंतो गत्वा दुरोपती को दुश्यासन खीच कर लाता है, केशों से पकड़ कर खीच कर लाकर उसके जीवन को ध्वस्त कर देता है। शीकती हुई द्रोपती, रोती हुई द्रोपती, चिंगारती हुई द्रोपती, सभी के सामने हाथ जोड के निवेदन कर रही है, हमारे जीवन का कल्याण कर दो, मुझे मेरी रक्षा कर दो, मेरी रक्षा कर दो, कोई नहीं सुनता साथ, क्रपाचार्य, भीश्म, राजा, मंत जब राजा गलत हो जाए तो प्रजा का सामर्थ खत्म हो जाता है क्योंकि पाप के धन से पोशित हर व्यक्ती पाप में दब जाता है और उसके जीवन में कभी सत्कर्म करने का साहस नहीं आ पाता हम जो भोजन करते हैं हम जो पानी पीते हैं हम जो कपड़े पहनते हैं बहुत सोच समझ कर इस बात का विचार करें कि हम जो कर रहे हैं ये उस धन से ये धन किस गती का धन है किस मती का धन है जिस से हमारे साथ ये हो रहा है जिस दिन हम यह जान जाएंगे इस बड़े विज्ञान को जान गए तो यह जान लेना कि आपके जीवन की सबसे बड़ी सुन्दरता होगे रोती हुई, चीकती हुई, द्रोपती सबक से आग्रह कर रही है लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं है भगवान और तब जब कोई नहीं सुनता दुशासन उसके चीर को खीचे ही चला जा रहा है तब उसको उस बनवारी का याद आता है जो सबकी रखता है बनवारी रे जीने का सहारा तेरा ना मरे दुनिया वालों से क्या कामरे बनवारी रे जीने का सहारा तेरा ना मुझे दुनिया वालों से क्या कामरे जीने का सहारा तेरा ना मुझे दुनिया वालों से क्या कामरे जीने का सहारा तेरा ना मुझे मुझे दुनिया वालों से क्या कामरे जीने का आप चरीग कि युनिया वालों से का मुझे मुझे प्रूं Benn Salz जूटी दुनिया जूटे मंधन जूटी है ये माया जूटा सांस का आना जाना जूटी है ये काया जूटी दुनिया जूटे मंधन जूटी है ये माया जूटा सांस का आना जाना जूटी है ये काया ओ साचा तेरा नाम रे ओ मुझे दुनिया बालों से क्या खाब पनवारी है जीने का सहर तेरा नाम रे तुझे दुधिया बालों से क्या खाब क्या खाब जूटा ओ से क्या खाब ये जूब टूटा पुब जूभ जूब जूब रंग में तेरे, रंग गई गिरी धरे, छोड़े दिया जग सारा रंग में तेरे, रंग गई गिरी धरे, छोड़े दिया जग सारा रंग में तेरे, प्रीत की जोगन लेकर मन एक तारा रंग में तेरे, प्रीत की जोगन लेकर में तारा मुझे प्यारा तेरा ना बरे, मुझे दुनिया बालों से क्या ना बरे प्रीत की जोगन लेकर में तेरा ना बरे मुझे दुनिया बालों से क्या दाओं है के जो अचर जब जोगन लेकर में तेरे, जोगन लेकर में तारा दर्शन तेरा जिस दिन पाओं हर चिन्ता मिट जाए दर्शन तेरा जिस दिन पाओं हर चिन्ता मिट जाए जीवन मेरा इन चरणों में आसे की जोत जलाए जीवन मेरा इन चरणों में आसे की जोत जलाए ओ मेरी पगड़ी लोपाह शामरे बंचे दुनियाँ वालों से क्या आताबरे मन्मारी दे जीने का सहारा तेरा नावरे मुझे दुनियाँ वालों से जाताबरे मन्मारी दे जीने का सहारा तेरा नावरे मुझे दुनियाँ वालों से जाताबरे मन्मारी दे जीने का सहारा तेरा नावरे मुझे दुनियाँ वालों से जाताबरे मुझे दुनियाँ वालों से क्या का मरे मुझे दुनियाँ वालों से क्या का मरे मुझे दुनियाँ वालों से क्या का मरे भगवान दुरुपती की पुकार सुनते हैं और भगवान उसके चीर में प्रवेश कर जाते हैं और वो अनन्त, कोटी, गुना बढ़ा देते हैं, उस चीर को दुश्यासन हार जाता है, लेकिन उस चीर को खीच नहीं पाता है, हमारे जीवन में भी कई ऐसे छण आते हैं, जब हमारा चीर खीचने लगता है, लेकिन उस समय हम पूरी दुनिया में भटकने के बजाए, अगर परमात्मा को याद करें, तो एक वहीं है जो उस चीर को बचा सकते हैं, हमारे जीवन का कल्यान कर सकते हैं, हमें चाहिए, कि हम अपने इस जीवन की परम सुन्दरता को उपलब्त होने के लिए भगवान का ध्यान करें, ना कि हम दुनिया में ध्यान लगाएं, बस इतनी सी बात समझने की हैं, और ये बात हमारे जीवन के कल्यान के लिए परम आवश्यक है, हमें चाहिए, कि हम अपने जीवन को सुख में बना लें, आनन्द में बना लें, दुरोपती की लाज भगवान ने रखी है, हमारी लाज भी भगवान रखेंगे, बस एक बात ध्यान रखना, दुरोपती के साथ एक घटना घट गई कि दुशासन ने चीर पकड़ लिया, पता है क्यों, क्योंकि दुरोपती ने पहले दुनिया वालों को याद किया, तब तक वो चीर पकड़ा रहा, अगर वो पहले ही बनवारी को याद कर लेती तो उसकी हिम्मत थी जो उसको हाथ भी लगा लेता है, हमारे दुख का कारण है कि दुनिया को पूझ रहे हैं, हमारे सुख का कारण क्या होगा कि जब दुनिया बनाने वाले को ही पूझे बाकि किसी को नहीं पूझे साथ, हमें इतना चाहिए, इतना ही करना है, और ये जिस दिन हो गया, उस दिन जीवन का कल और सूत जी कहते हैं कि भगवाजन चरीक क्रिश्न युद्द के उपरांत अब जाने की तैयारी कर रहे हैं द्वारी का और वो कुंती माता से सबी लोगों से भैट करने आएं और भैट करते हुए भगवाजन सब से मिल रहे हैं कुंती माता के पास पहुँचे और वहाँ पहुँचकर उन्होंने उन्होंसे कहा है कि बुआ अब मैं द्वारिका जा रहा हूँ अब मुझे जाने की आग्या दीजिये मुझे सुन्दर अशिरवात दीजिये आज पहली बार कुंती माता भगवान को देखकर मुस्कुराई भी है और रोई भी है और वो क्या कह रही है आज नमस्ये पुर्शं पात्धम ईश्वरं प्रक्ते परम अलक्षम सर्व भूताना अंतर वह वस्थितम और कुंती माता ने हाथ जोड लिये आज पहली बार कृष्ण के सामने हाथ जोड के कुंती माता खड़ी है और क्या कह रही है मैं तुम्हे नमस्कार करती हूँ और मैं जानती हूँ तुम कौन हो तुम जगदीश्वर हो तुम परमेश्वर हो मैं जान गई भगवान ने का ये तो पर्दा खोल देंगी आज गड़बड हो जाएगी तो कुंती माता जब ये कहने लगी तो इतने मैं भगवान ने आखे भी दिखाई पर वो नहीं मानी आज मैं जानती हूँ प्रमान दे सकती हूँ कि तुम इश्वर हो और वो कहती है कि तुने तेरी मा के जो बेटे थे छे उनको मरने दिया लेकिन तुने मुझपर कृपा की तेरी मा से भी बड़ा सम्मान दिया कि मेरे पाँचों बेटों को जीने दिया हर पल लोगों ने कौरवों ने उन्हें मारना चाहा उनके जीवन को दफन कर देना चाहा दबा देना चाहा लेकिन हर पल तू साथ खड़ा रहा और तेरे साथ होने से मेरा परिवार बचा रहा आप कल्पना कीजिए द्रोपती भगवान को आज आईना दिखा रही है कि तुम जो ये भेश बनाए घुम रहे हो न ये तुम ये नहीं हो तुम जगदीश्वर हो तुम भगवान हो लोग नहीं समझ पाएं तो क्या होता है मैं तो जान गई भगवान अक पका से गए भगवान सक पका से गए अरे मैं ये छोड़ो छोड़ो कोई बात नहीं अच्छा ये बुआ बताओ कि मैं जा रहा हूं तुम्हें क्या दे जाओं मैं जा रहा हूँ द्वारी का तुम्हें क्या दे जाऊँ मा मुस्कुर आई है और मुस्कुरा के माने कहा कि अब मुझे कुछ नहीं चाहिए नहीं नहीं कुछ तो आपको लेना पड़ेगा कुंती से जब बहुत अग्रह किया तो कुंती कहती है कि तुम जानते हो कि हम इस्तरी है हम जो इस्तरी है हमारे जीवन की सबसे बड़ी विशेशता और जटिलता ये है कि हम दो जीवन जीती है एक और हमारा अपना परिवार जिसको हम ससुराल कहते हैं वो होता है और एक और हमारा माय का होता है हम जब छोटी होती हैं अपने पिता अपने भाई के आश्रह में रहती हैं और धीमे से बड़ी होती हैं तो हमारे पती का आश्रह में मिलता है और पती के आश्रह के बाद पुत्र का आश्रह मिलता है हम अपने जीवन को जीती है लेकिन इस पूरे जीवन को जीते जीते हमारे जीवन की एक सबसे बड़ी खूबी ये होती है और अगर वो खूबी नहीं हुई तो हमारा जीवन नर्क है और खूबी हो गई तो स्वर्ग है कि हमको अपने माय के और अपने ससुराल के बीच में ऐसी डूर बनानी पड़ती है जो कि बिलकुल एक तासिर जुड़ी रहे है हम पूरा जीवन जीती हैं लेकिन इस जीवन में हमको कई बार बड़े कस्ट होते हैं पराबर दोनों के सभाव और भाव को रखना पड़ता है हे कृष्ण, हे जगदीश्वर, हे परमेश्वर हमारे जीवन में इतने कस्ट होते हैं कि जिसकी कलपना आप नहीं कर सकते नारी का जीवन इतना कस्ट प्रत है लेकिन उस सब के बावजूद भी तेरा सहारा रहता है तो सब आनंद से हो जाता है भगवान कहते हैं अरे मां आप ऐसी बातें मत करो बुआ आप एक तो बताओ आपको क्या चाहिए नहीं मैं कुछ देना चाहता हूँ विपदह संतुना शाश्वत अगर तुम कुछ देना चाहते हो तो फिर दे दो वगवान ने कहा क्या कुंती कहती है दुख दे दो दुख क्या दे दो दुख दे दो दुख आप बताइए भगवान सामने खड़े हो लोगोंने करोडो करोडो वर्ष्ट पश्चरिया करी और भगवान जब सामने आजाते हैं तो उनसे वो क्या मांगता है कभी आज तक किसी ने कोई ऐसा व्यक्ति आज तक तो नहीं मिला जिसने कहो कि भगवान दुख दे दो एक मात्र कुंती है जो कह रही है कि दुख दे दो जीवन हो तो ऐसा हो साक्षा तो सब कुछ देने वाला सब कुछ देने वाला लेकिन कुंती चतुर है इनका चतुर ये बड़ा सुन्दर है क्यों? क्योंकि इन्हें मालुम है कि दुख मांगने में फायदा है तो पूछा कि आपको वास्तम में क्या आपको दुख चाहिए बोला आप दुख ही चाहिए बोला कैसी बाते कर रही हो बुआ पूरा जीवन तुम्हें दुख में गुजार दिया तुमने कभी सुख नहीं देखा हर वक्त तुमने रोते हुए हाथ जोडते हुए अपने पूरे जीवन को जिया है और आज तुम कहती है कि दुख देदू लगता है तुम्हें सुख का स्वाद नहीं मालो में इसलिए तुम दुख माग रही हो मस्कुराहीं कुंती और कुंती ने आज बड़ी सुन्दर बात कह दिये नाराएंड जब जीवन में सुख आता है तो कई बार लोग परमातमा को भूल जाते हैं मैं तुम्हें भूलना नहीं चाहती क्योंकि तुम्हारे दियोए अनगेनेत मेरे उपकार है मैं चाहती हूँ कि मैं सदा तुम्हारे निकट तुम मेरे सदा निकट रहो इसलिए मुझे दुख चाहिए क्योंकि दुख ही वो समय होता है जिस समय 24 गंटे तेरा नाम चलता है तेरा ही नाम चलता है चलता ही रहता है और जब सुख आ जाता है तो नजने कौन-कौन से नाम आ जाते हैं फिर गडबड हो जाती है तो हे नाराइड, हे जगदीश्वर अगर तुम देना चाहते हो तो मुझे दुखों से भर दो क्यों भर दो, जिससे जीवन भर जितना जीवन बचाए तुम्हारा नाम लेते लेते कट जाए और ये बात तो सही है, कि जब जीवन में सुख बहुत सारे हो जाते हैं न तो हम कई बार परमातमा को जैजै कर देते हैं जब सुख बढ़ जाते हैं अपने तरीके से पूजा अर्चना करते हैं और जब दुखी होते हैं तो जैसे करना होता हैं वैसे करते हैं दिन भर करते हैं भगवान को दिन रात याद करते हैं और एक बात आपको बताओ भगवान को जितना याद करते हो वो याद करने की जो पक्रिया है उस पक्रिया की सबसे बड़ी सुन्दरता ये है कि कही न कही हमारे जीवन में हमने वो किया नहीं है इसलिए आज करना पड़ रहा है ऐसे समझ लो कि अगर हम करमाला कर रहे हैं सारे दिन सारे दिन करमाला कर रहे हैं 24 घंटे करमाला कर रहे हैं 7 दिन करमाला कर रहे हैं 12 महीने करमाला कर रहे हैं लेकिन इतना सारा कारी कर क्यों रहे हैं इतना सारा काम भई देखो नौकरी भी करता है वेक्ति आठ घंटे की करता है हम 24 घंटे ही राम नाम राम नाम कर रहे हैं भगवान का नाम जप रहे हैं क्यों? क्योंकि कभी एक समय में हमने अपने अच्छे समय जब हम पर बढ़िया समय था तब हमने उसका नाम नहीं लिया तो जो उस समय हमने नहीं किया वो आज इखटा करके हमको करना पड़ रहा है अब बले ही हम इसको हसके करें या रोके करें काम तो जो मिला है वो करना पड़ेगा तो बहतर है कि हम हसके ही करें हमें अगर देखो ऐसे मान लो कि जीवन में दुख लिखा है कुंती माता के संधर्म में मैं समझू कि अगर जीवन में दुख ही लिखा है तो कोई बात नहीं, दुख को हस के काट लो न हमें तो मालूम है कि दुख है तो दुख के हस को काट लिया जाए तो रोने की क्या वश्चिकता है लेकिन अकसर लोग अपने दुखों को रोकर काटते हैं और रोने की ऐसी आदत पड़ जाती है जब जीवन में सुखा आते हैं तब भी वो रोते ही रहते है इश्वर से प्रेम अगर वास्तम में है देखो दो तरीके की बाते एक मजबूरी में प्रेम, एक वास्तम में प्रेम मजबूरी में प्रेम ये कि अब कुछ है नहीं करने के लिए तो भगवान का नाम लेओ भीया और एक वास्तम में प्रेम कि भगवान का नाम ही सब कुछ कर सकता है इन दोनों में अंतर है तो जो लोग वास्तम में प्रेम करते हैं उनके चैरे खिले होते हैं वो कभी शिकायत नहीं करते हैं और जो मजबूरी में भगवान का नाम लेते हैं, वो निरंतर शिकायत करते हैं, क्यों? क्योंकि भगवान पर विश्वास नहीं है, किसी ने कह दिया ये करना है तो हम कर रहे हैं, अरे जब परमात्मा हमारा है, हम उससे प्रेम करते हैं, तो चाहें वो दुख में रखे या हमें रखता है, अगर हम ये सोचें कि हमारे जीवन में घटना है, घट गई, बताओ कितना दुखे हमारे जीवन में, हमको कैसा जीवन मिल गया, आप सम माताएं यहां बैठी हैं, मैं माताओं से भी एक प्रश्ण पूचू, कई बार लगता होगा कि हमारे साथ गलत हुआ, हो सकता है, ऐसा सोच में ऐसे विचार आता हो, कि हमारे बच्चों ने घर से बार कर दिया, या आज हमारा घर नहीं है, या कुछ नहीं है, मगर एक बात ये जो आप सोचते हो, इसके पीछे एक विचार और मैं दे रहा हूँ, अपने आप से ये भी प्रश्ण करना, कि कही हमारे प्रारब्द में अगर ऐसा लिखा है, तो हम दोश किसको दे हैं, हमने जो किया है, हम वही भर रहे हैं, हम कोई नया काम नहीं कर रहे हैं, परमात्मा किसी का रिष्टेदार नहीं है, कि किसी को जादा देगा, किसी को कम देगा, इश्वर के हम बड़ा संतुलत है, वो सूत-सूत लेता है, और सूत-सूत देता है, हम अपने करमों की खेती काट रहे हैं, और निवेदन आपसे, चाहें खेती कैसी भी होगी हो, उसको प्रसन्न होकर काटिये, परमात्मा हो सकता है, ये भी हमारी परिक्षा ले रहा हो, वो ये चेक कर रहा हो, कि इसको काम को, ये कुछ काम में दिया है, इनको ये रोके कर रहे हैं, या हसके कर रहे हैं, ये भी वो जानने का प्रयास करता है, वो हर पल हमें देख रहा है, हम हर पल उसकी निगरानी में हैं, तुम बैसी दुनिया का मन धन खूब कर लेना, और वो देख रहा है ये बात ध्यान रहेगी तो कभी गलती नहीं करोगे जो मिला बहुत अच्छी बात है हम भगवान का प्रशाद जब लेते हैं तो क्या करते हैं प्रशाद मिला माते से लगाया पा लिया कभी उसमें हम गलती नहीं निकालते तो ये जीवन जो मिला है प्रारब्द जो मिले है ये भी प्रशाद मान कर जी लिया जाए तो दुख होंगे ही नहीं दुख का कारण ये है कि हम अज्यानी है अज्यानी वेक्ती दुखी होता ज्यानी कभी दुखी नहीं होता राम कृष्ण परमंस एक बार नाच रहे हैं, नाच रहे हैं, नाच रहे हैं नाच रहे हैं, नाच रहे हैं, नाच रहे हैं उनके पहर में एक बड़ा सा फोड़ा है, वो फुट गया है और नीचे मवाद, रक्त, वमन कर रहा है बड़ी और वो नाच रहे हैं मा काली मा करी माबो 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 चिलाते जा रहे हैं और वो ध्राम से नीचे गिर के मुर्छित हो जाते हैं लोगों ने का कि जरूर इस घाओ के वज़े से मुर्छित हो गए उनको बहुत देर बाद जल से मुर्छा तूटती है और जैसे मुर्छा तूटी उनके मुझे फिर निकला माबो, माबात वही है कि तुम शरीर में जी रहे हो या आत्मा में जी रहे हो यह तुम्हारे उपर निर्वर करता है शरीर के कस्ट कस्ट हो सकते हैं, भीश में पितामा बड़ी सी शैया पर लेटे हजारो बान उनके शरीर में चुबे पड़े है मगर महराज एक पल के लिए भी उनके चेहरे पर दुख नहीं है हमें एक काटा चुब जाए ना, तो चेहरे का रंग बदल जाता है उनके शरीर में इतने बान है, जिसके आप कलपना नहीं कर सकते है शरीर में रक्त की एक बूंद नहीं बची है लेकिन उसके बाबजुद भी चेहरे पर अनंद आनंद सुन्दरता है क्यों? क्योंकि वो परम सुन्दर, शाम सुन्दर के लिए जिये है जैसे उसने रखा, वैसे उसकी मरजी, उसको सुखोना चाहिए कभी कलपना करके देखो, हम उससे कहते हैं हमें सुख दे दे कभी उसके लिए भी तो कुछ सोचो, कि उसको भी तो सुख मिले जीवन भर उससे मांगते रहते हैं, वो भी दे दे के ठक जाता है हमारी demands खतम नहीं होती पर कभी ऐसा सोच कर देखो कि कभी हम उसके लिए भी उससे मांगे कि आज तुने खाना ढंग से खाया कि नहीं खाया दिन बर हजारों लाखों करोडों लोगों के लिए काम करता रहता है कभी तो दस मिनिट सुस्ता लिया कर कभी नहीं सोचते हैं हम इतने स्वारती हैं हम उससे सब मांग रहे हैं लेकिन उससे सब मांगने से अच्छा बड़ा काम कुंती ने किया कि उनसे उनको ही मांग लिया दुख रहेगा तो वो पास में रहेंगे भीश्म ने भी यही किया भीश्म इंतजार करते रहे करते रहे और अन्तो गत्वा एक समय ऐसा आया कि भीश्म को तरशन देने के लिए भगवान को उस मृत्यू शया के पास जाना पड़ा एक दिन हम सब की मृत्यू आएगी ध्यान रखना और हमारे शरीर में भी कई सारे तीर घुसे पड़े है वो तीर जिसको समाज ने हमें पलपल छेदा है जिन से हम पलपल दुखी हुए है जिन से हमारे कर्मों से, हमारे विश्यों से, हमारे प्रारदों से लेकिन इन सब को भुलाकर उस परमात्मा का याद करना अगर हम उसको याद करते रहेंगे तो एक दिन वो जरूर हमें तरशन देगा हमारा कल्याड करेगा मेरा निवेदन आपसे आज हम जिस प्रकल्प की बात कर रहे हैं जिस मानव मंदर की बात कर रहे हैं मैं कहता हूँ ये भी उसी तरह जैसे बीश में पितामा भगवान का इंतजार कर रहे हैं वैसे कई माताओं को इस मानव मंदर का इंतजार था अब वो साकार हो रहा है ये भगवान का ही दरशन है ये भगवान का ही रूप है भगवान के ही रूप को हम मानव मंदर कहते हैं मंदिर जहां वगवान निवास करते हैं वो दर जहां पर मन को बाहर रखकर अंदर जाया जाता है और सबसे बड़ी सुन्दर था कि इस दर को बनाने के लिए हजारों लोगों ने अपने सुन्दर धन में से कुछ-कुछ निकाल कर हम तक पहुचाया कि ये मंदिर बन सके वहां माताएं ब्रत जन पुर्श रह सकें असहाई जन रह सकें उनका कल्याण हो उन्हें भी उनके घरों में जैसे सुन्दर खाना पानी भोजन चाहे दूद आदी मिलता था वैसे उनको निरंतर सेवाई मिल सकें वह आनन्द से रहे उनके जीवन का कल्याण हो जाए आईए एक बार उन सभी भामाशाओं के नामों की सूचना तालियां बजाते लिए उन सबका हम स्वागत करेंगे जिनोंने उन व्रद जनों के उन असहाई जनों के लिए इस सुन्दर प्रकल पको महान बनाने के लिए अपनी सेवाईं भीजी हैं और उन सेवाओं के द्वारा उन सबका कल्याण हो रहा है हम उन सभी के नामों को जाने और आगामी जो कथाएं हैं उनमें हम रिशिकेश की बात कर रहे थे तो रिशिकेश की कथा दो मई से दस मई तक के लिए डिजाइन हो गई है दो मई से लेके दस मई तक हम सब रिशिकेश छुट्टियां इस बार मनाने वागे और पुनह हम बंदावन में यहां दुबारा भी बैठेंगे 24 जुलाई से 31 जुलाई जो की श्रावण मास होगा श्रावण मास भी हम श्रिधाम बंदावन में बनाएंगे और फिर अक्तूबर में जब अधिक मास आएगा तब हम फिर बंदावन में बैठेंगे और अधिक मास भी यहीं मनाएंगे ये जीवन के आनंद को मनुवूत करें आये उन सब के सुन्दर नामों की घोशना हम चान ले देश कथा से जुड़ चुका है तो लगतार मक्तों से प्राथना है कि सर्धाम रिंदावन की पावन धरा और आज 31 दिसंबर है हमारे यह कहते हैं कि आखर दिन की कथा सुननो तो पूरी कथा का लाव मिल जाता है और आखरी दिन आज साल का आखरी दिन है आज के दिन भी आपने दान कर दिया तो 2019 का पूरा दान माना जाएगा तो लगतार फूर भक्तों का प्रेम आ रहा है तो एक बर जोड़दार ताली बजा दीजे जो लगतार अपना मंगल में साहयोग सुर्धाम रिंदावन की पावन कथा में मानो मंदर के लिए दे रहे हैं आज पहला नाम आया स्री मतिस सीता पुल्दीव जी कनेडा से आपने दो फुट के लिए बाइस सो रुपए का सायोग दिया है बहुत बहुत स्वाकत बंदन अभिनंदन जो भी भक्त यहां पर होंगे व्यास पीट पाएंगे महरा स्री से आसरवाद लेंगे उसी किरम में स्रीश चंद्रकला देवी जी टाक दिल्ली से इनके लिए जोरदार ताली बजा दीजे आप आजीवन सदस्ट बनिए 21,000 रुपए की मंगल में सेवा देकर जो भी भक्त बनना चाहते हैं तो आप 21,000 रुपए सेवा देकर आप चाहे एक किस्त में चाहे दस किस्त में भी सेवा रासी दे सकते हैं संस्था के तरफ से परमाण पत्र पटका और पटकी लियास पीट से आपका सम्मान होगा तो 21,000 रुपए की शिवा आई है और साथी साथ एक पर जोड़ दर ताली बजा दीजे जो बिटी आप वाले अवस्ता से ही आजीवन सदस बनी है बड़े सौभादी की गोरों की बात है नीतू कुमारी जी दिल्ली से हैं आप 21,000 रुपए का सायोग दे कर आजीवन सदस बनी है बड़ छोड़ी सुमर में आपका भी इस मनुसरी मानुसिवा संस्थान के मादम से बहुत-बहुत स्वागत वंदन अविनंदन और उसी करम में स्री गीता नवीन सिर्वास्तो जी है आप मुंबई से कथा सरवड कर रहे है और आपने भी 11,000 रुपए का योगदान दिया है एक फुल भूमी के लिए इनका भी बहुत-बहुत स्वागत है उसी करम में पूनम टंडन जी है फरीदाबास से आपने भी 11,000 रुपए का योगदान दिया 11,000 रुपए की मंगल वेरासी अंजूरानी जी पंजाब से 11,000 रुपए स्वर्गी स्री करपाल सिंगिंदाओर जी की पावन इसपरती में आपके परिवार की तरफ से आया है और 11,000 रुपए अंजना सुकला जी लखनों से आप भी कथा सरवड करने आपने भी एक फुल भूमी का सयोग दिया है उसी करम में 11,000 रुपए स्री लक्षमी गर्गी जी पुखराया कानपुर से है आप तालीव जाते रहिए हमारे सारे भक्तों का उत्सावर धन करिए तो कि पुरा देश विदेश दिसा के मादधम से आपको देख रहा है और उसी करम में 11,000 रुपए की मंगल में सेवा रूप मती जी दिली से है आपने भी दिया 11,000 रुपए का मंगल में सयोग जस्विंदर सिंग बिनोद जी जस्विंदर सिंग बिनोद बिटा जी है आपने भी एक फुट भूमीदान का संकल पलिया उसी करम में 1100 रुपए चंद्रकला जी है दिल्ली से आपका भी मंगल में योगदान आया 1100 रुपए अभिसेक जी है एक फुट भूमीदान 1100 रुपए बरजरानी जी 1100 रुपए सालू जी 1100 रुपए ओम प्रकास पुजारी जी और 1100 रुपए एमेस सग्रवाल जी और 1100 रुपए अंकिता गुपता जी उन समस्त भक्तों के लिए जोड़दार ताली वजा दीज जोनों ने पनी गाड़ी कमाई कांस है मरा स्रीको समंगल में संकल्प वान प्रस्तास्रम और वानो मंदर के निर्माड हेतु एक फुट भूमीदान में अपना सहयोग दिया अब उसी क्रम में जिन भक्तों ने पांच फुट भूमीदान का संकल्प लिया है पचपन सो रु लगदान दिया इनके लिए ुसि क्रम में पच्पन सो रुपे पुस्यन्त कुमार सरमा जी आपका भी पांच फुट का सही हो गए और उसी क्रम में पच्पन सो रुपे पी के अरोरा दिली से आपके तालिया हो बज़नी चाहिए आज खूब भक्तों ने अपनी aplikatura मान जो इंदोर से कथा सरवन कर रही है आपका भी बहुत बहुत स्वागत वंदन अभिननन और उसी किरम में एक नाम भी आए हुआ है दो फुट का 2200 रुपय का योगदाना है सुननदा भटाचार जी है और आज आपने दिख्षा भी लिए आपने स्रणागती भी लिए उनके जोड़ार ताली वजा दिए आप दिल्ली से पधारी हैं और आपने वी दो फुट भूमीदान का संकल पलिया मानो मंदर के लिए आपका भी इसमच के मादन से बहुत दोस्त वागत वंदन अभिननन और तीन फुट भूमीदान का संकल पलिया है स्री गोपाल जी आसाम से आप कथा सरवड कर रहे हैं तोनों के लिए भी आप जोड़ा जार ताली बजा देजे तो लगाकार जुटामरिनावन की पावंधरा भागबजी के मंगल में एक कथा के माध्डम स्योब भक्त मानो मंदर के निर्मान के लिए अपना मंगल में सहयोग दे रहे हैं अभी भी जो विवक दिसा के मादम से स्रवड कर रहे हैं तो आप चाहते हैं तो एक फुट ग्यारा सु रुपए पांच फुट रासी पच्पन सु रुपए दस फुट भूमीदान सहयोग रासी यारा हजार रुपए उसी प्रकार आप कच्छका या सबसंग भवन का निर्मान कराना चाहते हैं तो आप नम्बरों पर संपर कर सकते हैं और एक बर और जोरदार ताली बजा दीजे सीमा देवी टाक हावडा से हैं कलकता से हैं आपकी भी मंगल में सेवाई हैं और नीतु कुमारी दिल्ली जी आप भी आजीवन सदस्ट बनिए 21,000 रुपए की शेवा देकर इनका भी बहुत बहुत स्वागत वंदन अविननन तो जो भी भग यहां है महरासरी से आसिवाद लेंगे तो जो भी भग देख दिसा के माद दमचे कथासर बढ़ करने आप भी चाहते हैं कि हमारी भी एक कुटिया सरदहम ब्रिंदावन में बने हम भी प्रजवासी बने तो आप भी 2,50,000 रुपए 3,50,000 रुपए या 4,50,000 रुपए की मंगल में शेवा देकर आप अपनी कुटिया भी बनवा सकते हैं एक कमरा का निर्मार करा सकते हैं साथी साथ आप वानप्रस्त आस्त्रम अपना मंगल में आस्त्रम वानप्रस्त आस्त्रम मानो मंदर में बतीत करना चाहते हैं भगवान के स्री चरणों में बतीत करना चाहते हैं तो 7,50,000 रुपे की शेवा देकर आप अपना इस्थान अपनी पुटिया भुख करा सकते हैं तो जोड़दार तालियों जुन सभी भक्तों का सम्मान हो जाए जुन्होंने अपनी मंगल में सेवा अपनी गाड़ी कमाई का अंस मरासरी के मंगल में संकल पे मानो मंदर के निर साती साथ जो पूरा देश-विदेश भारा सुरी को सुन रहा है आब भी चाहते हैं हमारे नगर में घर में परिवार में धेश में विदेश में मरासरी के माद्दम से राम खता भागवत का था भतमाल का सुन्दर आयोजन हो तो आपी संपत्र कर सकते हैं अब आए जैकारे के साथ पुन है चलते हैं हम सभी व्यास्टूट के ओर सीमा देवी जी है टाक हावड़ा से कलकता से आपने पांच हजार एक सो रुपए का सायोग दिया है इनके लिए बहुत बहुत धन्नवाद श्री रादे श्री रादे श्री रादे श्री रादे जिनका सामर्थ है वो भी जिनका सामर्थ उतना नहीं दिखता कई बार वो भी मुझे दिखते हैं कि वो इस महान काम के लिए कारे के लिए अपनी जितनी राशी हो सकती है उसको लगाने का प्रयास करते हैं हम अपने जीवन के परमकल्यान के लिए जो करें वो हम से कम है लेकिन हमें चाहिए कि हम जतना कर सकते हैं वो हमें करना चाहिए अन्य नामों की घोशना एक घंटे के बाद होगी और तब तक हम कथा के प्रवहा में प्रवेशकर के परमानंद को प्राप्त करने की चेश्ठा करी ही सकते हैं श्री भीश्मे पितामा के पास भगवान गए है और भगवान ने उनसे चर्चा की है और जब उनकी चर्चा पूर्ण होने लगी तो भगवान से श्री भीश्मे पितामा कह रहे हैं कि मैं आपको कुछ देना चाहता हूँ आप मुझसे कुछ ले लीजिए जब उन्होंने का कि आप क्या देना चाहते हो तब उन्होंने का कि मैं आपको अपनी बेटी देना चाहता हूँ लोग खड़े हैं लोगोंने सुचा भई ऐसी कौन सी बात है आज तक तो ये ब्रह्मचर का पालन करते हुए देखें कि इनकी कौन सी बेटी हो गई तब उन्होंने का कि मैं मती रूपी बेटी आपको देना चाहता हूँ देखो हम सब देते हैं भगवान को लेकिन एक बात बहुत बड़ी है हम अपनी मती नहीं देना चाहते है और इस मती में सबसे बड़ा अंकार निवास करता है अगर हम मती भगवान को देते हैं भगवान को सर्वस्व देना है तो अपनी मती सौपना बहुत आवश्चक है यह भीस्म कर रहे है और क्यों कर रहे हैं क्योंकि जीवन भर इस तरीके से आपका आश्रे मिले मिले जब मैं अपने लोक को जाऊं तो आपके दर्शन करके जाऊं क्योंकि आप मृत्यू के समय जो दर्शन होगा जो मन में होगा वही आगे जन्म मिलेगा वैसी ही व्यवस्था मिलेगी और हम तो श्रिधाम बंदावन में हैं इससे बड़ी सुन्दर बात क्या हो सकती है कि परमोक्ष दाइनी शृदाम बंदावन में निवास करने के लिए मानों मंदर तयार हो रहा है वानप्रस्त कुटिया तयार हो रही है उन लोगों के लिए जिन लोगों के पास कोई कमी नहीं है सब कुछ ठीक है बाल बच्चे सब सैट हो गए है अब वो चाहते हैं कि अपने वानप्रस्त को भी हम सुन्दर बना कर शृदाम में मानों मंदर में वानप्रस्त कुटिया में रहें जिससे हम पहारी जी के दर्शन करते करते इस शरीर को छोड़े और आनंद से आगे बढ़ जाए उन लोगों के लिए विवस्ता तैयार हो रही है जिनके पास कोई धनराशी नहीं है कोई कुछ नहीं है लेकिन वो भी मानों मंदिर में रहेंगे आज जीवन रहेंगे और अपने जीवन का परमकल्यान करेंगे तो मैं तो यही कहूँगा कि इतना तु करना स्वामी जब यहोना चाहिए जीवन का अंत ऐसे ही होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले श्री गंगाजी का तट हो यमुना का वंशी वट हो श्री गंगाजी का तट हो यमुना का वंशी वट हो श्री गंगाजी का तट हो यमुना का वंशी वट हो स्रीम गंगा जीता चट हो, यमना का वंसी बट हो, मेरा सावरा निकट हो मेरा सावरा निकट हो, जब बाण तन से निकले मेरा सावरा निकट हो, जब बाण तन से निकले इतना है तो करेना स्वामी पीता बरी कजी हो चहरे पे कुछ हसी हो पीता बरी कजी हो चहरे पे कुछ हसी हो पीता बरी कजी हो चेहरे पे कुछ हसी हो पिनी आम बनी डशी हो चेहरे पे कुछ हसी हो चबी मन मैं ये बसी हो चबी मन मैं ये बसी हो जब प्राड तन से निकले चेहरे पे कुछ हसी हो जब प्राड तन से निकले इतना तो करना स्वापी जब प्राड तन से निकले इतना तो करना स्वापी जब प्राड तन से निकले इतना तो करना स्वापी जब प्राड तन से प्राड चन अ कहापी कर दो खो उना कर दो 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 आगे। गन शाब जल्दी आदा हम को न भूल जाना गन शाब जल्दी आदा हम को न भूल जाना मेरे शाम जल्दी आदा हम को न भूल जाना मेरे शाम जल्दी आदा हम को न भूल जाना मुरली की धुल सुना मुरली की धुल सुना जब प्राणे तन से निके दे मुरली की धुल सुना जब प्राणे तन से निके दे मुरली की धुल जब प्राणे तन से निके दे जब प्राणे तन से निके दे मुरली की धुल जब प्राणे तन से निके दे इतनी मेरी अरज है मानो तो क्या अरज है एतनी मेरी अरज है मानो तो क्या अरज है ओ इतनी मेरी अरज है मानो तो क्या अरज है इतनी मेरी अरज है मानो तो क्या अरज है यह आपका प्रज है यह आपका प्रज है जब प्राणे तन से निके दे यह आपका प्रज है जब प्राणे तन से निके दे ओ इतना तो क्या अरज है जब प्राणे तन से निके दे इतना तो कर अस्वां में जब प्राणे तन से निके दे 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 ना में कर जब प्राणे तन से निके दे इतना तो परना साथ जब दारे तन्सी से दे कोविन्द हर श्वास पे नाम लिया तेरा हर श्वास को तेरे नाम किया तेरी राह पे चलते हुए हमने अपने को तुम परवार दिया तेरी आद में रोते तडपते हुए हर पल हमने तेरा नाम लिया एक आखरी आस है तुमसे मोहन तेरा नाम लिया तुझे आदि दिया तेरा नाम लिया तुझे आदि दिया तेरा नाम लिया तुझे आदि दिया ओइतना तो करिना स्वावी चगठाण तन्षी दिया इतने आदा तो करिना स्वावी चब राड़ तन्षी दिया ओ इतना तो करे ना त्वाँ चब राड़ तज से विए ओ इतना तो करे ना त्वाँ जब राड़ तल से जिख ले ओ इतना तो करे ना त्वाँ जब राड़ तल से ना त्वाँ जब राड़ तल से जिख ले इतना तो करे ना त्वाँ जब राड़ तल से निकले इतना तल से जिख ले जब राड़ तल से निकले जब प्राण तंसे निकले, जब प्राण सैंसे निकले इतना तो करना स्वाँ इतना जरूर कर देना गोविंद जब ये शरीर से प्राण निकले, जब आत्मा बिलग हो तो जड़ो ऐसा की तु सामने हो तेरा ये व्रिंदावन हो, तू हो और सिर्वत तू और में हो और कोई न हो हमारा मिलन हो, हमारी तैयारी हो, हमारे द्वारा हो श्री सूत जी, श्री शौनिका दिकों से कहते हैं कि भगवान द्वारी का चले जाते हैं भीश्म देह त्याग कर देते हैं यहां उत्तरा के गर्में परिक्षिजी का जन्म होना है और वहां एक युद्ध की विवीशिका से बचने के लिए भगवान द्रियोधन के पास जाकर निवेदन कर रहे हैं कि तुम एक काम छोटा सा कर दो ज्यादा कुछ नहीं पांच गाउं दे दो द्रियोधन कहता है कुछ नहीं दूँगा सुई के बराबर नहीं दूँगा और ज्यादा कुछ करोगे तो मैं तुम्हें भी अंदर बंद कर दूँगा ज्यादा मुझे ग्यान न सिखाओ आपात काल जब होता है और जब विपत्ति काल होता है तब सही सला कभी समझ नहीं आती वगवाइन नाराइन की अनुपम क्रपा हुई है और यहाँ पर विदुर जी के यहाँ वगवाइन पहुँचें विदुरानी से उन्होंने कदली बड़िया केला के छिलके और केला आपने कथा सुनी है बस अंतर इस कथा को मुझे छेड़ने का यह मिशेश छेड़ने का अंतर सिर्फ इतना है कि तुमारे बड़े बड़े प्रशाद बड़े बड़े प्रासाद सब धरे रह जाते हैं अगर मन के अंदर उसके लिए वो सुन्दर भाव नहीं है भाव के भूके हैं भगवान और भगवान की करपा देखिए कि परमात्मा कितने रीज गए और विदुरानी से कहने लगे भूक लगी है या दुनिया के लोग भूग लगा के बैटें उनका भोजन छोड़ते हैं लेकिन साब आप देखिए कि छोटी सी खिछडी खाने के लिए वो जगनात अपनी मूरत छोड़कर किसी जोपडी में जाकर कहता है मुझे खिछडी खिला वो कहती है अभी समय नहीं है थोड़ा रोगशा काम करना है वगवान खुछ खुदी बना रहे हैं खुदी खिला रहे हैं और खुदी खा रहे हैं अब अकल पना कीजिए वो तो देखो चोर चोर तो पकड़ा जाता है एक दिन तो एक दिन बहुत जब देर हो जल्दबाजी थी करमा ने का मेरे पास आज बहुत सारा काम है अभी थोड़ी दिर से पकाती हूँ, वगवान ने का तू जब तक पकाईगी तब तक वहाँ, वहाँ जगनात में पुजारी लोग मेरा बोजन और तारा सब कुछ ले आएंगे, तो बहतर मैं ही बना दू, वगवान बनाने बढ़ जाते हैं, बढ़िया सी खिषडी बनाई ह कर्मा से कह रहे हैं, तुने बहुत काम कर लिया, तू भी थोड़ी सी खा ले, कर्मा को भी थोड़ी सी खिलाई है, खुद भी खाने में लगे, देखा टाइम हो गया, तुनंत यहां से भागे हैं, और अपनी मूरत में जाकर बैट गए, और यहां पुजारीों ने देखा क आज क्या बात है, अभी तो भूगन लगा है, इनके होटों पर कैसी खिचरी लगी है भाई, और जब कानी खुली, तो बड़े-ब्रहमन बैठे रहे गए, कि अरे हम तो नजने क्या-क्या सोचते थे, यह तो वहां जाकर भी खेल कर आए, बस यही दयान दी है, जरासी बात पर दयान दी रीज जाते है, अप रजाने की चिस्ठा तो कीजिये, वो करने का, वो हो जाने का प्रयास तो कीजिये, कि वो एक दिन खुद हमको ढूंडे, हम क्या उसे ढूंदेंगे, हम खुद खोय हुए हैं, इस दुनिया में आयते करने कुछ, करने कुछ लगे, हम प्रयास करने में लगें लेकिन असल में हमारा प्रयास परमात्मा को पाने का है या नहीं ये बड़ी बात है भगवान का नाम लेना भगवान को पाना नहीं है ये भगवान को पाने की एक छोटी सी प्रक्रिया है भगवान का नाम आत्म साथ कर लेना भगवान को पाना है जब तुम तुम न रहो जब तुमें तुम्हारा भा नहीं न रहे जब तुम तुम न रह जाओ जब मैं मैं न रह जाओ तब वोही होता है तब सिर्फ वही होता है कोई और नहीं होता और वो जानना वो तभी सब्भव है जब हमारे जीवन में परमात्मा के प्रती प्रेम जाक्रत होगा दो बाते समझ लेजी अगर हम अपने लिए जिएंगे तो कभी इश्वर को नहीं जाना सकते लकिन जिए जिएंगे दुनिया के लिए जिएंगे तो इश्वर हर चेहरे में दिखाई देगा हर शरीर में दिखाई देगा सिया राम मैं सब जग जाना आप कभी किसी की मदद करके देखिए अहीतू मदद कीजिए आप देखेंगे कि उस दिन आपको नीद बहुत अच्छी आएगी आप किसी का साथ देने का प्रयास कीजिए किसी की कस्टों को दूर करने का प्रयास कीजिए आप देखेंगे उस दिन आपको बहुत अच्छा लगने वाला है एक विज्यानिक खोज हुई है, विज्यानिकों ने खोज की है, जिन लोगों के रिदय में दया जादा होती है, उनकी आयू लंबी होती है, और वो बीमार कम पड़ते हैं, दयावान लोग, मददगार लोग, जो लोग मदद करते हैं लोगों की, उनकी आयू लंबी होती है, वो स्वस्त रहते हैं, जादा बीमार नहीं पढ़ते कारण क्योंकि उनके अंदर खुशी होती है और जहां खुशी समाई होती है वाँ बीमारी की जगए नहीं होती साहथ वाँ बीमारी आती नहीं है और ये बड़ी सीधी सी कानी है समझ सको तो समझ लो ना समझे वो अनारी है वो कुछ नहीं कर सकता विदुर जी को बगा दिया अब विदुर जी को राज्य से निकाल दिया विदुर जी आगे बड़े हैं मार्ग में गए हैं यहां भगवान ने सुधाम जाने का कारेकिनम बना लिया श्री उद्व जी को पादुकाएं दी है विदुर जी को मिले है भगवान दोनों ने भगवान के रूप सुंदरी और उनके गुड़ों को बड़े गाना शुरू कर दिया विदुर जी और उद्व जी भगवान के गुड़ों की चर्चा कर रहे है चर्चा करते करते जीवन में बड़ा आनंद आता है और बात आगे बढ़ती है मगर उसके पहले जो परिख्षित है परिख्षित को पांडवों ने गादी पर बिठा दिया है क्यों बिठा दिया? क्योंकि पता पड़ा कि भगवान सुधाम चले गए है भगवान सुधाम चले गए माता कुंती ने सुना शरीर छोड़ दिया शरीर वही है जो भगवान का नाम जब तक है भगवान का धान तब तक है भगवान का धाम जब तक है जब तक शरीर है और जिस दिन इन मैंसे कोई भी चीज छूटे शरीर भी छूट जाना चाहिए राजा दश्रत जब तक जीए राम के लिए जीए और राम गए तो राजा दश्रत भी शरीर छूड़ गए जीवन हो तो ऐसा हो आप अपने जीवन को कैसे जी रहे हो जीवन को कैसे जीना है यह कलाच इस दिना आ गई आप समझ लेना आपने सब कुछ जी लिया आप कल्पना कीजिए आप रोज कथाएं सुनते हैं क्योंकि अगर आप बैठे हैं तो आप रोज सुनने वाले हैं टेलिवीजन पर इस समय जतने लोग कथा सुनने हैं रोज कथा सुनते हैं क्यों सुनते हैं क्यों कि इनको कथा से प्रेम हैं इनको भगवान की लिलाओं से प्रेम हैं ये एक बात दूसरी बात कई बार बहुत दिन तक कथा सुनते है बहुत सालों से कथा सुनते है पर जीवन में धेरे नहीं आया प्रेम नहीं आया विश्वास नहीं आया दया नहीं आयी करुणा नहीं आयी सिर्फ ग्यानी बनके सुनेंगे तो ऐसा होगा बालक भाव से जब भी जो कथा सुनता उसके जीवन में परिवर्तन आता है नारेंट दर्शन देते है मगर जब वैस्क बनके सुनते हैं दुनियादारी के बनके सुनते हैं तो कभी कुछ समझ नहीं आता है आप क्या बनकर क्या होकर कथा सुन रहे हैं ये विशेश है विशेश ये नहीं है कि आप कथा सुन रहे हैं आप नहीं भी चाहेंगे तो भी कानों में पड़ेगा कोई घर में सुन रहा है चार लोगों को मजबूरी है सुनना लेकिन मजबूरी यहां काम नहीं करें काम ये होना चाहिए, कि आप कथा सुन क्यों रहे हैं, और वो लोग जो आपके विरोध में खड़े हैं, वो विरोध में इसलिए खड़े हैं कई बार, कि आप कथा तो बहुत समय से सुन रहे हैं, आप में कथा नहीं दिखती, तो वो कहते हैं ये नोटंगी क्यों वो अपनी जगह सही है लेकिन जब आप कथा सुनते सुनते आप में कथा दिखनी लगे आपको कहने की जरूरत नहीं पड़े कि आप कथा के प्रीमी है आप से लोग के आपको देख के भागवत जैसा सुरूप दिखता है आप दक्षित गोविंद के प्यारे लगते हैं वो जीवन में कथा उतरनी चाहिए आपके चहरों पर मुस्कराता हुआ कृष्ण का चहरा दिखना चाहिए राम का चहरा दिखना चाहिए सत्संग की भाशा मौन जरूर है लेकिन सत्संग की सुगंद सब को आती है आपके सत्संग की सुगंद महकनी चाहिए आप कथा भागवत सत्संग सुन रहे हैं लेकिन ये सब आपके आचरण में नहीं आया तो क्या सुना? आचरण आचरण आपको सुन्दर बनाता है और आचरण ही बताता है कि तुम कर क्या रहे हो हम किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में तभी जानते हैं जब उसका आचरण देख लेते हैं अरे इसका आचरण ठीक नहीं है अगर इसका आचरण ठीक है यही तो बात करते हैं लेकिन आप कलपना कीजिए कि अगर हम रोज भक्ती, पूजा, अर्चना सब कर रहे हैं लेकिन हमारे अंदर कोई परिवर्तन नहीं है तो गड़बड है ना तो इसका मतलब हम कुछ नोटंकी वाला काम कर रहे हैं मनोरंजन वाला काम कर रहे हैं आत्मरंजन नहीं कर रहे है और जब तक जीवन में आत्मरंजन नहीं है जब तक जीवन में परमात्मा के प्रती असल में प्रेम नहीं है आप समझ लेना ये मनोरंजन बहुत समय तक काम नहीं करने वाला ये मनोरंजन दिक्कत देगा मानो या ना मानो आप इस बात को बहुत अच्छे से जानते है कि मनोरंजन दिक्कत देता है मनोरंजन कभी भी आपको सुख नहीं दे सकता आपकी उम्र अब माल लेजिए उस परमात्मा से मिलन की और बढ़ रही है और इस मिलन की और बढ़ते हुँ भी अगर हम दुनियादारी में अपने रिदय को लगाए बैठे है तो समझ लेना अज्यान है और इस अज्यान से बचो क्योंकि तुम्हें रोटी की दोड़ हो सकती है तुम्हें कपड़ों की दोड़ हो सकती है तुम्हारी लडाई रोटी की कपड़े की मकान की हो सकती है लेकिन जिस दिन तुम्हारी लडाई उस परंतत्व को पाने की हो जाएगी इस सारी चीज़ें बौनी हो जाएगी, छोटी हो जाएगी कर किस के लिए रहे हैं? ज़्यादा तर लोग रोटी कपड़ा मकान के लिए कर रहे है और दुख की बात यह है कि इसका कहीं अंत नहीं है तुम्हें रोज रोटी चाहिए, रोज कपड़ा चाहिए, रोज मकान चाहिए मगर असल में किसको चाहिए? आत्मा को या शरीर को? यह सब चाहिए शरीर को, लेकिन हमारी आत्मा को भी इसके साथ हम नौकर बना के रग देते है कृपा करके इस बात का ध्यान दे जिए कि आत्मा का अपना कर्म है, शरीर का अपना कर्म है प्राणों का अपना कर्म है सब के अपने-पने करम हैं, हम इनको mix कर बैठे हैं, जोड़ दिया हमने सबको और यही कारण है कि हमारे जीवन में दुख है, बीमारी है, निराशा है, असहजता है क्यों? क्योंकि हम परमात्मा से प्रेम करने के नाटक में हैं, प्रेम करते कम हैं कड़वी बात बोल रहा हूं, क्योंकि अगर परमात्मा से प्रेम है, तो फिर हम भीड में रहते हुए लोहों को धक्का नहीं देंगे हमारी लाइन तूट गई तो हम किसी पर छिलाएंगे नहीं हम परशाद की लाइन में खड़ें तो अपनी बारी का निश्चनता से इंतजार करेंगे हम किसी की धक्का मुक्की नहीं करेंगे, अगर आग यह सब कर रहे हैं चीख रहे हैं, चिला रहे हैं, तो आप समझ लेना शरीरों में जी रहे हैं, आत्मा में नहीं जी रहे हैं यह सब शरीर के धर में हैं आत्मा का भोजन परमात्मा हैं, और आत्मा का भोजन परमात्मा जिस दिन उसको मिल गया ना उसके बाद किसी चीज़ की जरूरत ही नहीं नहीं जाती, वो जरूरत खत्म हो जाती है परिक्षिजी राजिस मिल गया, एक दिन परिक्षिजी ने देखा कि एक बद्र पुरुश बैल को मार रहा है उसके तीन पैर काटती है, बगल में गवमाता खड़ी है, कपकपा रही है, उस शूद्र को देखकर परिक्षिजी ने डाटा है परिचे लिया है, उसने बताया, मेरा नाम कली है और कली हूँ मैं, मेरा समय आ चुका है, परिक्षिजी ने उसको फटका रहा, बोला मेरे राज़े से चला जा, बोला साब पूरी प्रत्वी पर आपका राज़े कहा जाओ बोला जहां पाप होता हूँ, वाँ चला जा, बोला वाँ पहले से ही रहता हूँ, आप कोई नई चीज दीदी, अच्छी चीज दीजी, बहुत सारी चीज़े मांगी, जूट मांगा, मद मांगा, काम मांगा, निर्देटा मांगी, और एक अच्छी चीज और मिल गई, सोन सोना जिसने भी मेरे पिता जी के गले में मरा हुआ नाग डाला है साप डाला है मैं शिराप देता हूँ कि उस व्यक्ति का साथ दिन में तक्षक नाग के डसने से मुत्य हो जाएगी जैसे ही पिता शमीक को मालूम पड़ा बड़े ग्रोधित हुए बेटे के उबर बेटा राजा विश्णू का रूप होता है हमें ऐसे नहीं कर सकते तुरंट अपने दूतों को बोला राजा को तुरंट संदेश चुना और राजा के पास पहुंचें राजा को बताया राजा कहने लगा ये तो भहुत आरंद का विश्ण है इसमें डरना कैसा नाचने लगा परिश्चत को नास दे हुए देखकर लोग हतपरद है क्यों क्यों कि उनको बताया गया कि साथ दिन बाद तक्षक नाक के डसने से तुमारी मृत्प्य हो जाएगी सोचो किसी को पता पढ़ जाए उसकी मृत्य होने वाली है उसका क्या हलोगा कोई ये भी बोल दे ना पांस साल वाद मर जाओगे तुम गरंटी ये लिख देते हैं तो पता पढ़ा दूसरे दिन उसका वजन आदा हो जाएगा मुस्कुराता हुआ नहीं मिलेगा वो लेकिन एक मात्र परिक्षित है जो मुस्कुरा रहे कारण क्योंकि परिक्षित आज आश्वस है कि साथ दिन के भीतर उनकी मृत्यू कोई और करवा भी नहीं सकता अब तो बड़े आनंद का विशह है कि वो जीवन में अपने जीवन का काम और अच्छे से कर सके तब जीवन का कल्यान है अब फिर बड़े आनंद के साथ प्रिक्षित आये हैं गंगाजी के तट पर एक बट प्रक्षित के नीचे बैठे हैं आनंद सादू गण सन्यासी गण मुनी गण रशी गण वहाँ पर हैं सबसे निवेदन करके पूछा जिसके जीवन के साथ दिन रहे हो उसके कल्यान का साधन क्या है आप और हमारे भी साथ दिन ही रहे हैं साथ दिन में पैदा हुए है उन्हें साथ दिनों में मर जाना है किसी के पास आठवा दिन नहीं है सब के पास एक दिन में 24 गंटे तो माराज़ आपको यह चाहिए कि अपने जीवन के लिए दुनियाधारीक से भटकर पहले जगत्पति को शाधने का प्रयास करें राज़ा को जब कोई संतुष्टी वाला प्रश्न का जवाब नहीं मिला तब जाकर वो बटवरक्ष के नीचे ध्यान लगाकर बैट जाते हैं और जैसे वो ध्यान में बैटे हैं वहीं उन्होंने देखा कि सामने आकर एक अदबुद एक अदबुद सुन्दर सुन्दर से परिपुन कोई सुन्दर बालक कड़ा है जिसकी आयूद 16 वर्ष दिखती है वो गराले केश हैं सुन्दर दिखने वाले शामल गौन बड़ी बड़ी आके बड़ी सुन्दर नाक बड़ी सुन्दर केश उनको देखकर पडाम किया और सबने का अरे ये तो शुकदेव जी है और सभी शुकदेव जी को पड़ाम किया है और पड़ाम करके शुकदेव जी चुकि देखिए प्रश्ण राजा का था प्रबलता भौक थी मैं जान जाओं और इतने सुन्दर प्रश्ण का जवाब देने के लिए आज वन से निकल कर शुकदेव जी सामने खड़े हो गए आज शुकदेव जी कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे प्रश्ण का जवाब दूगा पूछा जब वोई प्रश्ण दोरों ने का कि मैं तुम्हें बताता हूँ वरियालेशते प्रश्ण ग्रतों लोक हितों रप आत्वित्समत हपुन्सां शोतत्याशुयः परहा हे राजन तुमने जो प्रश्ण पूछा है जगत कल्यान का प्रश्ण है राजा जो तुम प्रश्ण पूछ रहे हो इस प्रश्ण के लिए साथ दिन तो क्या मैं कई कई सद्यों तक इसका जवाब देने के लिए तैयार हूँ शुक्देव जी ये राधाराणी का तोता है ये राधाराणी के लोग से राधाराणी के कहने कर प्रती पर आये है व्यास जी के पुत्र है वितिका के पुत्र है व्यास जी की पत्नी का नाम है वितिका वितिका के गर्म में 12 वर्ष रहे हैं तोते के रूप में बाहर आने का मौक़े की बात आती है तो जो व्याजी बार बार पूछें की भईया आजाओ ये आए नहीं क्यों क्योंकि इनको मालूम था गर में बाहर आऊंगा तो भगवान की माया मुझे जकड लेगी तो भगवान की माया से बचने के चक्कर में गर्व से भारी नहीं आये अंतो गत्वा भगवान को गर्व में जाना पड़ा ऐसा ऐसा निवेदन आया याँ भगवान गहे हैं वाँ उत्रा के गर्म में भगवान परिक्षित को बचाने करेया हुई और याड़ ये दोनों ही ऐसे शक्स है जिनको गर्म में भगवान के दरशन हुए लोगों जन्मों जन्मों तपश्रिया करते हैं सोची कितनी सुंदर माताय रही होंगी जिनके गर्ब में भगवान जाकर दर्शन देकर आए है कितने सुंदर भगत रही होंगी क्या इनकी तपश्चरिया रही होगी जो इनको पूरी दुनिया याद करती है भगवान के साथ परिक्षित और शुकदेव जी का भी स्मरण आता है बिना उनके कोई कारी आगे नहीं बढ़ता ये कितना विशेश है ये कितना सुंदर है उन्होंने जबाब दिया और बताया कि सबसे पहले मैं तुम्हें चतुशलो की भागवत सुनाता हूँ चतुशलो की भागवत सुनाते हुए शुकदेव जी परिछीजी से कहते है कि भगवान कहते हैं कि मैं जगत को बनाने वाला हूँ बनाए रखने वाला हूँ और अंत में जाकर जगत में मैं समा जाता हूँ जगत मुझे में समा जाता है अर्थात मैं सब जगह हूँ पंचितत्व का जो पंचितत्व है वो मुझे भी है और मैं पंचितत्व में भी निवास करता हूँ अर्थात भगवान कणकण में है बगवान सरवत्न हैं बगवान अपनी माया के बारे में चर्चा कहते हैं कि माया जो है उसको छिपाती है और जो नहीं है उसको दिखाती है असल में ये जो जगत है ना ये दिखने में कुछ और है अंदर से कुछ और है और जो अंदर वाला जगत है वो में दिखता नहीं है जो बाहर वाला जगत है वो में दिखता है हमको जो दिख रहा है वो सकते नहीं है कई बार हमें कोई एक विक्ती मिला बहुत अच्छे से हमसे बाते कर रहा है पर इसका मतलब यह जरूरी नहीं है कि वो अच्छा विक्ती हो कई बार हमें कोई विक्ती मिला वो कड़वा बोलता है वो तीखा बोलता है इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता कि विक्ति गलत हो बस अंतर इतना इतना दीमे दीमे व्यवार करते करते हैं समझ आएगा कि अच्छा कौन है और बुरा कौन है ये व्यवार से समझ आता है और समझ से समझ आता है भगवान तीसरे इशलोप में जीवात्मा की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि जीव है उसमें मैं निवास करता हूँ जो पंच तत्व से बना हुआ जीव है मैं उसमें निवास करता हूँ अर्थात मैं हवा में भी हूँ मैं जल में भी हूँ मैं प्रत्वी में भी हूँ, मैं आकाश में भी हूँ, मैं अगनी में भी हूँ और ये पंच तक तो मुझ में भी निवास करते है भगवान जीवात्मा के बारे में बता रहा है इसके बाद भगवान नंत्म श्लोक में जो तरशन दिया है वो बताये कि माया से बचने का उपाय क्या है तो जब पूछा कि माया से बचने का उपाय क्या है तो भगवान बताते हैं माया से बचने का उपाय सिर्फ एक है माया पती के हो जाओ जगत पती के हो जाओ जगत पती के होने के साथ साथ माया अपने आप आपके गुलाम बन जाती है अंतर इतना है कि हम जगत पती के नहीं होते माया पती के हो जाते है हम माया को सरवस्तु मान के उसके पीछे दोड़ना जादा होचेते समझते हैं जबकि माया पती को या जगत पती को साध लिया तो माया हमारा कुछ नहीं कर सकती असल बात यह है कि हमें घेर किसने रखा है माया ने माया रूपी जाल भगवान ने पूरे संसार के हर प्राणी के उपर फैक रखा है जो समझदार है वो बच चुका है जो भगवान के चरणों में है वो बचा हुआ है जो भगवान से दूर है वो फसा हुआ है एक मच्छवारा जब मच्छली पकड़ने के लिए जाल को फैकता है तो मचवारे के चरणों के पास पैरों के पास उसकी सबसे निकट जो मचलिया होती है उनके उपर जाल नहीं गिरता क्योंकि जाल दूर फैका जाता है बगवान की माया का जाल भी ऐसा है बगवान की माया का जाल जब वो फैकते हैं बचेगा वो ही जो बगवान के चरणों का दास होगा उनकी कथा उनके सत्संक से अपने जीवन को जीता होगा वो बचेगा अर्थात वो सब जो बगवान से दूर हैं वो एक दिन उस जाल में जरूर फसेंगे और उनके साथ क्या होगा ये आप अच्छे से जानते हैं भगवान का समवाद होता है विदुर जी मैत्रे जी से मिलते हैं मैत्रे जी बताते हैं किस तरीके से आनंद हो बगवान से मैत्रे जी कुछ प्रश्ण, मैत्रे जी से विदुर जी कुछ प्रश्ण करते हैं अब प्रश्ण बड़े सरल हैं कि दुनिया बगवान ने क्यों बनाई बनाई तो ऐसी क्यों बनाई इतना ये सब क्यों किया, वो सब क्यों किया कर्म, अकर्म, विकर्म क्या है तो भगवान साकार क्यों हो जाते हैं जब निराकार है तो जब उनका कोई रूप ही नहीं है भगवान तो निराकार है ना तो क्यों साकार हो जाते हैं संत दरश्टी देखिए कितनी सुन्दर है एक संत ने बताया बड़े सुन्दर दर्शन दिया कि देखिए हवा सरवत्र है पूरे वायू मंडल में हवा ही हवा है लेकिन आपकी कार आपका स्कूटर जब उसमें से हवा निकल जाती है पंचर हो जाता है तो हम क्या कहते हैं है हवा निकल गई अब हम क्या करें अगर दूसरी दृष्टी में देखा जाए तो हवा निकल कहा गई हवा तो सरवत्र है हवा तो कहीं नहीं निकली अच्छा हवा सब जग है तो हवा निकल गई तो उसको बोलो कि बही अंदर गुश जा तो वो गुशती भी नहीं है वो टायर खुलता भी नहीं जब हवा सर्वत्र है तो लेकिन वहीं उस टायर को वहीं उस टू मे बरके उसको साकार आकार दे देता है वो ट्यूब में जब हवा बर जाती है तो वो काम करती है उसको एक गोल आकार मिल जाता है हवा निकल जाती है तो उसका आकार आडा तेडा रहता है बस यही साकार सुरूप के दरशन है हमारे को चाहिए कि हम किसी परमात्मा की सन्दी प्रक्त संत की इस माध्यम में बैठ कर उस सगुण उस निर्गुण दोनों को जानने की चिश्ठा करने के लिए अपने आपको उपलब्द करा के जीवन का कल्यान कर ले कल्पना कीजिए परमात्मा जब दया करने पर आ जाय तो कितनी दया कर सकता है कल्पना कीजिए परमात्मा जब देने पर आ जाए तो कितना दे सकता है हमारे पास लाको हजारो दारण है लेकिन समस्या सिर्फ यही है बगवान को मनुरंजन की तरह पूज रहे हैं जो लोग उनके जीवन में कभी घटना नहीं घटती मैं तो कई बार ये भी कहता हूँ कि आप अपने ठाकुर जी को लिये लिये डोलते हो न मैं उसके भी मैं नहीं समझता ये कोई बात है परमात्मा को भी शुचिता देनी ज़रूर है आप कोई वीरा नहीं है कोई विठ्थल नहीं है कोई रहिदास नहीं है आपका वो वैसिस्ट नहीं है आप में वो साधने की ताकत नहीं है और अगर है तो फिर डोलने की जरूत क्या जहां तुम हो वहीं डोलेगा बड़ी सीधी सी बात है उसको परमानंद उसको विराठ ही रहने दो उसको इतना छोटा मत बनाओ अगर अपने आप को आप मीरा मानते हो तो आपसे बड़ा कोई मुर्ख नहीं है आप लगता है मीरा का अपमान कर रहे हो मीरा क्या है उसको नहीं जान सकते उन संतों के नाम लेने के पहले घबराट होनी चाहिए कि हम नाम लेने लायक भी है या नहीं उनके जीवन का एक शब्द भी हमारी जीवन ले है या नहीं और अगर ये बात समझ जाओ तो जीवन में कभी कोई दिक्कत नहीं हो सकती वरना संतों का अपमान भी हम कहीं न कहीं कर रहे हैं वो तो पी गई थी विश्का प्याला तुम विश्कों छोड़ो बढ़िया उबलता हुआ एक प्याला ही पी जाओ तुम मान जाओं मैं तब तुम मानो कि तुम हो बहुत बड़े भक्त माराज जितना लेवल है उस लेवल में आनंद करो मैं कहता हूँ भगवान बहुत दयालू है लेकि भगवान को आप क्या कहते हैं उसे ब्रमित नहीं कर सकते उसकी आँखें हजार हैं उसके हाथ लाखों है उसको ब्रमित मत कीजिए प्लीज क्योंकि वो बड़ा चालाक है उसकी डंडी जब पढ़ती है तो आवाज नहीं आती और मुस्कुरा के निकल जाता है बगल से पता भी नहीं पढ़ता है बस इतना सा कर लेजिए जीवन में आनंद आ जायेगा वो जो कर रहा है वो जो करवाने वाला है उस करता के उस कारण को जान लेजिए अगर हम वो जान गए तो जीवन के समस्त आनंदों को हम जान जाएगे श्री मैत्रे जी से विदुर जी समबाद कर रहे है तो विदुर जी जब ये प्रश्ण करते है तो विदुर जी को मैत्रे जी बताते है कि ब्रह्मा ने श्रष्टी बनाई श्रष्टी में उन्होंने कई रूप देने का प्रयास किया पर श्रष्टी आगे नहीं बड़ी तब एक दिन वजब विचार ही कर रहे थे कि उनके दाएं और बाएं बाएं बाग से पुरश और इस्त्री का उद्गम हुआ मनु और सत्रुपा का उद्गम हुआ उन्हों को उन्होंने निवेदन किया आदेश किया कि बेटा तुम आंगे श्रष्टी को मैथूनी श्रष्टी की तेरा आगे बढ़ाओ संतती पैदा करो और आगे बढ़ जाओ दोनोंने वही प्रयास किया लेकिन खड़े हैं दोनों पूछा क्यों खड़े हो बुला सब रहें कहां आपने तो बुल दिया बढ़िया संसार बढ़िया सुन्दर आने बढ़िया लेकिन रहें कहां क्योंकि जली जल से बरी वही प्रत्वी थी तो करना क्या है बुरा हिरनाक्ष पूरी प्रत्वी को पाताल में ले गया है कौन लाएगा विचार ही कर रहे है कि तभी श्री भ्रह्मा जी के दाहीने नाक से एक जीव भार निकला देखते ही देखते आकाश में अच्छा गया चतुर बुजी उनका सुरूप है और जो मुख है वो शूकर का है बोलिये वराह भगवान की वराह भगवान गरहस्तों के भगवान वराह भगवान को यहां की बात मुझे समझ नहीं आती वरना आप दक्षिन भारत में जाएंगे तो आपको मंदिनों के अंदर एक भी खंबा एक भी दीवार ऐसी नहीं मिलेगी जाँ वराभगवान की मूर्ती नहीं होगी चित्रुए वो बड़े शुद्ध देविता है अज उनके वजे से हम प्रत्वी पर बैटें उन्होंने प्रत्वी को उद्गम दिया है वो नहीं होते तो हम कहां बैटते, कहां रहते, कहां जीते हमें यह समझना चाहिए तो वराभगवान प्रकट होते हैं और वराभगवान जैसे ही प्रकट हुए है वराभगवान को देखकर ब्रह्मा जी ने का कि भाया अब आप कुछ की इसी भागवत भगवान की है आरती पापियों से पाप कुछ तारती ये अमनिग्रंथ ये मुप्ति पन्थीये पंचम वेर निराला नव जोति जगाने बाला ये अमर ग्रंथिये मुक्ति पंथिये पंचम बेदिने राला नभ जोती जगाने वाला हरी नाम यही हरी ध्यान यही हरी ध्यान यही जग के मंगल की है आरते पापियों को पाप से है तारते हिसे भागवत बगबान की है आरते पापियों को पाप से है तारते ये सांतिगीत पावन पुनीत पापों को मिटाने वाला हरी तरश कराने वाला ये सांतिगीत पावन पुनीत पापों को मिटाने वाला हरी तरश कराने वाला ये सुख करनी ये दुख हरनी ये सुख करनी ये दुख हरनी श्रीमत सूदन की है आरती पापियों को पाप से है तारती से भागवत हगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती ये मधुर बोले जगन पंद खोले सत मार्ग पताने तारती